सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, चरणों में। सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। हृदय से माँ गौरी लक्ष्मी कंठ शारदा माता है। हृदय से माँ गौरी लक्ष्मी कंठ शारदा माता है। जो भी मुख से वचन लियो वो वचन सिद्ध हो जाता है, वचन सिद्ध हो जाता है। हे गुरु ब्रह्मा हे गुरु विष्णु, हे गुरु ब्रह्मा हे गुरु विष्णु, हे शंकर भगवान आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, चरणों में। सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। जन्म के दाता मात पिता है, आप कर्म के दाता है। जन्म के दाता मात पिता है, आप कर्म के दाता है। आप मिलाते हैं ईश्वर से, आप ही भाग्य विधाता है, आप ही भाग्य विधाता है। दुखिया मन को रोगी तन को, दुखिया मन को रोगी तन को मिलता है आराम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, चरणों में। सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में।
हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। निर्बल को बलवान बना दो, मूर्ख को गुणवान प्रभु। निर्बल को बलवान बना दो, मूर्ख को गुणवान प्रभु। देव कमल और बंसी को भी ज्ञान का दो वरदान प्रभु, ज्ञान का दो वरदान प्रभु। हे महादानी हे महाज्ञानी, हे महादानी हे महाज्ञानी, रहूँ मैं सुबह हो शाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, चरणों में सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। करता करे न कर सके, पर गुरु करे सब होए।
Hello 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 hello.
सातों दीपानो खंड में गुरु से बड़ा न कोए, गुरु से बड़ा न कोए, प्यारे गुरु से बड़ा न कोए।
Hello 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 hello.
मैं तो सात समुद्र की मसी करूँ, लेखन सब बन गए राय। सब धरती कागज करूँ, पर गुरु गुण लिखा न जाए, प्यारे गुरु गुण लिखा न जाए। सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में, हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, चरणों में सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। मेरे बाबा है, मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा।
Hello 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 hello. Hello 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 hello, one two three, mic check, hello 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 hello. Good morning जी, गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। की हाल चाल जी? वधिया हो सारे? बैठो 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 बैठो। हाँ हाँ, may I come in sir, may I come in, बिल्कुल आप आ जाओ, बिल्कुल आ जाओ जी। गुड मॉर्निंग जी, वेरी गुड मॉर्निंग। लाइव वाले बच्चों को क्या हाल चाल है जी? ओहो हो हो, कितनी गर्मी हो रही है, ओ माय गॉड, इतनी ठंड में, अच्छा ठंड हो रही है, सॉरी, इतनी ठंड में आप लोग सुबह सुबह आए हो, पहले तो उसके लिए एक बार सारे बच्चे मेरे लिए तालियां बजा दें पहले तो फटाफट से, और बाकी अपने लिए भी आप बजाओ जो फेस टू फेस बच्चे बैठे हैं, बाकी तो लाइव वाले बच्चे तो नालायक ही हैं, ये आराम से घर के अंदर बैठे हैं कंबल कुंबल ओढ़ के। एक बार सारे बच्चे लाइव वाले बच्चे मेरे को फटाफट से बता दो क्या मेरी ऑडियो वीडियो क्लियर आ रही है जी? वेरी गुड मॉर्निंग मेरे बच्चों, वेरी गुड मॉर्निंग जी। जय श्री राम, राधे राधे, जय माता दी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय जनेंद्र, राधे राधे। और कुछ बच गया जी? ओ my God, गुस्सा नहीं करना, देखो, नहीं नहीं कोई बात नहीं। चलो जी, एक बार फटाफट से लाइव वाले बच्चे मेरे को फटाफट से बताएं क्या मैं आपको दिख रहा हूं बढ़िया से, और मेरी ऑडियो बिल्कुल क्लियर आ रही है आप तक जी? क्या बात है जी, बहुत बढ़िया, जबरदस्त। चलो फाइनली आज हमारा एक नई जर्नी स्टार्ट हो रही है टैक्स की, ठीक है जी। और हमारे एग्जाम अभी जून में है, सबके जून में एग्जाम है ना, कोई दिसंबर 24 वाला तो नहीं है? दिसंबर 24 में तो किसी के एग्जाम नहीं है ना? चलो एक बार मेरी थोड़ा सा ना क्लास की रूटीन बता दूं कि जब भी मेरी क्लास स्टार्ट होती है हम क्लास के स्टार्टिंग में प्रार्थना करते हैं एक बार, ठीक है जी। उसके बाद फिर हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो एक बार सारे बच्चे फटाफट से खड़े हो जाएंगे, लाइव वाले बच्चे भी एक बार फटाफट से खड़े हो जाओ जी। पहले प्रार्थना करेंगे, दो तीन लाइनें, पता है स्कूल के अंदर करते थे, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, ठीक है, बस वो दो तीन लाइनें पढ़नी है और देन फिर अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे। एक बार सारे बच्चे फटाफट से हाथ जोड़ लो जी, 1 2 3 स्टार्ट। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। चलो जी, दिल से प्रार्थना बोला करो, इनके वर्ड्स में बहुत ताकत होती है। जब आप बोलते हो लाइनें कभी समझी आपने वो क्या कहना चाहते हैं? लाइनों में क्या मतलब है? इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, मतलब self confidence is the most important thing. मतलब होता है ना कई बार हम मतलब आधे बच्चों को मैंने कहा ना, बहुत सारे बच्चे फेलियर का रीजन क्या है, उनको अपने पर खुद कॉन्फिडेंस नहीं है। तो आप जब वो लाइनें बोलते हो फील क्या करो, उसकी हर एक लाइन के अंदर मतलब है, बस एक बात ध्यान दो, ठीक है ना। ये नहीं कि चलो यार दो लाइनें बोलनी है फटाफट से बैठ जाना है, ये नहीं होना चाहिए। जब बोलो तो फील करो कि हम कुछ बोल रहे हैं, ठीक है जी। चलो जी, तो एक बार सारे बच्चे लाइव वाले बच्चे फटाफट से थम्स अप दिखा के हाजिरी लगा दें जी, फिर अपनी क्लास हम स्टार्ट करते हैं। चलो तो एक बार पहले मेरे को ये बताओ कितने बच्चे न्यू सिलेबस के हैं, लाइव और फेस टू फेस दोनों जी। एक बार पहले न्यू सिलेबस वाले बच्चे हैंड रेस कर लो। ओके, मतलब फेस टू फेस में ऑलमोस्ट बच्चे जो हैं वो सारे के सारे न्यू सिलेबस के हैं। ओल्ड सिलेबस के कौन कौन से बच्चे हैं जी? ओल्ड सिलेबस के फेस टू फेस में कोई बच्चा बैठा हो? ओल्ड सिलेबस का फेस टू फेस में अभी तक तो कोई नहीं है, मतलब सारे के सारे लास्ट तक सारे बच्चे न्यू सिलेबस के ही हैं जी। लाइव में एक बार मेरे को फटाफट से बता दीजिए, लाइव वाले बच्चे एक बार मेरे को फटाफट से बता दें कितने बच्चे न्यू सिलेबस के हैं, कितने बच्चे ओल्ड सिलेबस के हैं। चलो ठीक है, मतलब फेस टू फेस और लाइव के अंदर भी काफ़ी सारे बच्चे न्यू सिलेबस के ही बैठे हैं और कुछ बच्चे ओल्ड सिलेबस के भी हैं। चलो मैं ये बता दूं, पहले थोड़ा सा डिफरेंस बताऊं, चाहे वो बच्चे न्यू सिलेबस के हों या ओल्ड सिलेबस के हों, सिलेबस दोनों में सेम है, सिर्फ फर्क ये निकल के आ रहा है कि न्यू सिलेबस के अंदर आपके जीएसटी में कुछ चैप्टर एडिशनल हैं जो ओल्ड सिलेबस में नहीं है। पहला फर्क तो ये है, पहले डिफरेंसेस सुन लो। दूसरा, इनकम टैक्स में न्यू सिलेबस में इन्होंने दो तीन चैप्टर कम किए हैं जो ओल्ड सिलेबस में ज्यादा थे, ठीक है जी। तीसरा जो सबसे मेजर फर्क ये निकल के आ रहा है कि ओल्ड सिलेबस में सौ के सौ क्वेश्चन जो थे वो एमसीक्यूज बेस्ड थे, ठीक है जी। और न्यू सिलेबस के अंदर क्या है कि हमारे सौ के सौ नंबर के क्वेश्चन जो होंगे ना वो आपके सब्जेक्टिव बेस होंगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, इस बार के पेपर देखने के बाद कह रहा हूं। अगर आपको शायद पता हो, जब इंस्टीट्यूट ने न्यू सिलेबस को नोटिफाई किया था ना, तो उन्होंने एक प्रोस्पेक्टस निकाला था।
अब जब उन्होंने प्रोस्पेक्टस निकाला था, आपको मैं एक बार उनका प्रोस्पेक्टस दिखा देता हूँ। ये आपके इंस्टीट्यूट का नाम प्रोस्पेक्टस है। जब इन्होंने न्यू सिलेबस इशू किया तो आपके सामने ये प्रोस्पेक्टस में दिया हुआ था कि आपके पहले ग्रुप में चार पेपर हैं, उसके बाद दूसरे ग्रुप में तीन पेपर हैं, और जिसमें आपका एक पेपर होगा टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। उसमें ना इन्होंने एक नीचे एक लाइन लिखी थी, और यहाँ पे लाइन इन्होंने लिखी थी कि जो आपके पेपर होंगे एक्सेप्ट सी ए एफ एम का पेपर जो है उसको छोड़कर, अगर आप यहाँ पे चेक करोगे combination of both twenty percent case based objective type questions and eighty percent जो होगा वो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होगा ऑल पेपर, किसको छोड़कर, पे, paper number four corporate accounting and financial, इसको छोड़कर। मतलब अगर मैं इस लाइन को पढ़ता हूं तो मैं क्या फील हो रहा है इस लाइन को पढ़ने के बाद क्या फील हो रहा है कि ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चन जो बनेंगे वो केस स्टडी बेस्ड ऑब्जेक्टिव बनेंगे और अस्सी परसेंट जो होगा वो क्या बनेगा, डिस्क्रिप्टिव बनेगा। अच्छा, केस स्टडी बेस्ड ऑब्जेक्टिव से आप क्या समझते हैं? मतलब मैं एक बार जानना चाह रहा हूं कि आपको क्या फील आती है कि जब इस लाइन को आप पढ़ते हो तो क्या फील आ रही है कि ट्वेंटी परसेंट में क्या बनेगा? मतलब एक केस स्टडी दी होगी, उसके बाद क्या होगा, नीचे क्वेश्चंस दिए होंगे, उस क्वेश्चन के चार ऑप्शन होंगे। भाई हमने तो आज तक ऑब्जेक्टिव का मतलब यही समझा है। और अगर मैं गूगल पे भी सर्च करता हूं तो ऑब्जेक्टिव, अगर मैं लिखता हूं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन तो ऑब्जेक्टिव टाइप में यही निकल के आता है, ठीक है नहीं। और अगर मैं सीए की बात करता हूं तो सीए के अंदर भी सेम है और उनका मतलब भी सेम है ऑब्जेक्टिव। बट इस बार जो पेपर बने न्यू सिलेबस के, अगर आपने पेपर देखे हो, उन्होंने एमसीक्यूज पूरे पेपर में कहीं नहीं दिए। अब बच्चा कह रहा है सर एमसीक्यूज क्यों नहीं आए? अच्छा फिर एमसीक्यूज ही आएंगे बीस नंबर के। बच्चा कह रहा है आपने कैसे समझ लिया इसका एमसीक्यूज है? मैंने इसलिए समझा कि जो आपके आईसीएसआई का मॉड्यूल है, आपको मैं थोड़ा सा मॉड्यूल भी दिखा देता हूं जी। ये आपके टैक्स के सिलेबस का मॉड्यूल है, न्यू सिलेबस का, ठीक है जी। अप्रोक्सीमेट एक हज़ार चार पेज का है, आपके सात पेपर हैं, सबसे बड़ा मॉड्यूल टैक्स का। पहली बात तो मैं ये क्लियर कर दूं, आप सारे मॉड्यूल खोल लेना, कंपनी लॉ का भी खोल लेना। आई थिंक कंपनी लॉ के अंदर 980 या 970 पेजेस होंगे, इसके अंदर 1000 पेजेस हैं। तो सिंपल सी बात है, आईसीएसआई ने अगर कुछ रखा है तो बहुत सोच समझ के रखा है, आपको वो कंप्लीट नॉलेज देना चाह रहा है एग्जीक्यूटिव लेवल पर, क्योंकि प्रोफेशनल में अब टैक्स है नहीं, है तो वो ऑप्शनल में है और वहां पे आपको टैक्स लेना नहीं है। वहां पे ऑलरेडी एक पेपर है सीआर और आईबीसी का, जिसका मार्केट में काफी सारा स्कोप है, और अगर टैक्स लोगे तो बहुत कम बच्चे टैक्स लेंगे, तो उसको पता है कि सारे के सारे बच्चों को एग्जीक्यूटिव लेवल पर ही टैक्स पढ़ना है। तो उसने 1000 पेज का, 1004 पेज का मॉड्यूल बना दिया। अब इसके लास्ट में ना उन्होंने एक सैंपल पेपर दिया था कि आपका पेपर बनेगा कैसे, क्योंकि न्यू सिलेबस था। अब बच्चों को पता ही नहीं कि पेपर कैसा बनेगा, पहली पहली बार अटेम्प्ट था दिसंबर में। तो हर बार इंस्टीट्यूट क्या करता है, मॉड्यूल के लास्ट में सैंपल पेपर देता है कि हम जो पेपर बनाएंगे वो इस तरह का बनाएंगे, पैटर्न ही होगा। अब जब उन्होंने सैंपल पेपर दिया, अगर आप लास्ट में चेक करोगे तो यहां से आपका सैंपल पेपर स्टार्ट होगा। ये देखो, ये रज, ये इन्होंने सैंपल पेपर दिया हुआ है। अगर आप इसका क्वेश्चन देखोगे ना, देखो क्वेश्चन नंबर वन ये आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इसके अंदर इन्होंने केस स्टडी बेस यहाँ पे एमसीक्यूज डाले हुए हैं। ये तो आपका हो गया।
मैं क्वेश्चन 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 अच्छा इसमें तो उन्होंने एमसीक्यूज दिए ही नहीं हुए, या दिए हुए हैं? दिए तो हुए थे इन्होंने, मॉड्यूल चेंज कर दिया क्या? इस बार जो मैंने सैंपल पेपर इवन करवाया ना यूट्यूब के ऊपर, उसमें एमसीक्यूज थे। अच्छा इसमें तो केस स्टडी बेस इन्होंने क्वेश्चन भी नहीं दिया आई थिंक। लो जी, इन्होंने तो काम ही कर दिया। अच्छा इन्होंने काम ही कर दिया, इसमें तो उन्होंने केस स्टडी बेस क्वेश्चन ही नहीं दिया हुआ। चलो, मतलब मैं आपको कहना चाह रहा हूं कि ऑब्जेक्टिव बेस का मतलब नॉर्मली क्या होता है, एमसीक्यूज बेस होता है। बट अब ये मान के चलो कि इस बार के पेपर में एमसीक्यूज नहीं बने तो एमसीक्यूज नहीं आएंगे न्यू सिलेबस के अंदर, ठीक है जी। हमें तैयारी क्या करके चलनी है, सौ परसेंट पेपर हमारा सब्जेक्टिव है, उसके बेस पे हमें तैयारी करके चलनी है, बस ये पर ध्यान दो। अब एमसीक्यूज बनेंगे तो वो अच्छी बात है, नहीं बनेंगे तो भी अच्छी बात है। हमें पूरा पैटर्न जो है वो बड़ा फॉलो करके चलना है, बस ये बात है कि बड़े बड़े क्वेश्चंस बनेंगे, उसको हमें सोल्व कैसे करना है उसको हम टेक्निक करके चलेंगे। और सुना ध्यान से जी, इस बार क्या होगा, जैसे मान लो चैप्टर मेरा चलेगा तो उस चैप्टर में हर चैप्टर के एंड में एक या दो क्लास में एक्सक्लूसिवली लूंगा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की, जिसमें हमें सिर्फ करने ही क्या होंगे, सिर्फ क्वेश्चंस करने होंगे। क्वेश्चन की प्रेजेंटेशन आपने एग्जाम में कैसे करनी है, क्योंकि बहुत बड़ा मैटर है, प्रोविजन सबके क्लियर होंगे। मैं हर बार यूट्यूब पे चिल्लाता रहता हूं कि प्रोविजन सबके क्लियर है, प्रोविजन में दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहां पे आ रही है कि बच्चे को क्वेश्चन सोल्व करने नहीं आ रहे। मतलब बच्चा ये बात कहता है सर अगर मैं पूछ लूंगा ना कि हाँ भाई ये प्रोविजन, बच्चा कहता है सर प्रोविजन तो याद है, और उसका क्वेश्चन कैसा बनेगा, क्वेश्चन सोल्व कैसे होगा, लिखना में कैसे, बच्चे को वही नहीं पता। तो सिंपल सी बात है, अगर मान लो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर बन जाएगा तो हाउ टू प्रेजेंट, आप उसको लिखोगे कैसे, शुरू कैसे करना है, खत्म कैसे करना है, वर्किंग नोट्स कैसे बनेंगे। अगर मान लो मैंने कह दिया प्रैक्टिकल क्वेश्चन उसको टेबल फॉर्म में करना है तो टेबल किस तरह से बनेगी, क्या हमें सेक्शन लिखने जरूरी है, नहीं लिखने जरूरी है, कहां सेक्शन लिखने हैं, कहां नहीं लिखने, तो ये सारी की सारी बातें हर चैप्टर के एंड में एक या दो क्लास एक्सक्लूसिवली होंगी सिर्फ इस पैटर्न के लिए कि हमें क्वेश्चन सोल्व कैसे करने हैं, ठीक है जी। तो थोड़ा सा ये दिमाग में लेके चलना। अब मैं वापस आता हूँ जी, अब यहाँ पे एक बार चेक करो आज की क्लास का वैसे हमारा टारगेट जो है, अच्छा ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे भी ध्यान दें, जो बच्चे ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे हैं सेम बैच उनके लिए भी एप्लीकेबल है, बट उनको एमसीक्यूज का क्वेश्चन बैंक अलग मिलेगा और न्यू सिलेबस का क्वेश्चन बैंक अलग मिलेगा। न्यू सिलेबस का क्वेश्चन बैंक ऑलरेडी तैयार हो चुका है और जिन बच्चों ने एडमिशन करवा लिया उनको तीन बुक्स मिली होंगी, अभी नहीं मिली तो आज आपको बुक्स मिल जाएंगी। आज आप जाओगे ऑफिस में तो सबको बुक्स मिल जाएंगी। तीन बुक्स अभी आपको मिलेंगी, जिसमें दो बुक तो होंगी आपके इनकम टैक्स की, एक बुक होगी gst की। अप्रोक्सीमेट तेरह सौ प्लस पेज की बुक इस बार मेरी बनी है जो आज तक कभी नहीं बनी। उसका रीजन है क्योंकि एक हज़ार चार पेज का तो मॉड्यूल ही है, और जो मैंने तेरह सौ प्लस पेज की तीन बुक बनाई है उसके अंदर क्वेश्चंस बीच में काफी सारे इनकॉर्पोरेट मैंने कर दिए हैं, बट एक additional question bank new syllabus और ओल्ड सिलेबस का अलग अलग मिलेगा, और वो क्वेश्चन बैंक भी तैयार हो चुका है, वो भी आपको बहुत जल्दी दे दूंगा। ये आपका न्यू सिलेबस का क्वेश्चन बैंक है, इसके अंदर अप्रोक्सीमेट चार सौ पेज का तो ये क्वेश्चन बैंक है।
मतलब ये मान लो तेरह सौ और चार सौ कितने पेज हमें कवर करने हैं। वो बच्चा कह रहा है भाई साहब कोई मतलब यही पेपर है ग्रुप टू में या और भी हमें पढ़ना है। उसकी आप टेंशन मत लो, ठीक है जी। आप जहाँ पर आकर बैठ गए हो तो आपने अपना बर्डन बाहर उतार दिया, टैक्स का बर्डन बाहर चला गया, अब आप यहाँ पे फ्री होके बैठे हो बिल्कुल, ठीक है ना। चाहे चार सौ का हो चाहे चौदह सौ का हो, क्वेश्चन करवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी और प्रोविजन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है। बस आपने एक काम करना है कि जो हम क्लास में करेंगे घर जाके बस डेली रिवाइज करना है आपने। उसके अलावा आपने टैक्स में कुछ नहीं करना। जो हम क्लास में करेंगे डेली घर जाके उसकी रिवीजन भी कर लोगे ना, that is more than sufficient. तो क्वेश्चन बैंक भी आपका तैयार हो चुका है और ये आपके ओल्ड सिलेबस का क्वेश्चन बैंक भी तैयार है, तो दोनों का क्वेश्चन बैंक तैयार है, दोनों के क्वेश्चन बैंक अलग अलग होंगे, प्रोविजन जो है वो ऑब्वियस सी बात है दोनों में एक्ट तो है जो वो सेम ही होता है जी, ठीक है जी। चलो अब मैं आपको स्टार्ट करवाने जा रहा हूँ जी। इधर देखो ध्यान से, अब जो आज की क्लास का हमारा टारगेट है that is class number one, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। अब क्लास नंबर वन में कुछ टॉपिक हमें डिस्कस करने हैं और वो टॉपिक कौन कौन से हमें डिस्कस करने हैं एक बार मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। देखो जी, सबसे पहला तो meaning of tax laws and practice, जो आपके मॉड्यूल का नाम है टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस, उसका मतलब क्या है, ठीक है जी। उसके बाद फिर टैक्स का मतलब क्या है जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। देन आपके टैक्सेस के टाइप्स कौन कौन से होते हैं, फिर आपका मीनिंग ऑफ डायरेक्ट टैक्स हो गया, मीनिंग ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स हो गया, फिर आपका टैक्सेबल इवेंट क्या है और ये जो टैक्स हम पढ़ेंगे ये किस पर लगेगा, difference between direct tax and indirect tax, उसके बाद इसकी लॉ मेकिंग अथॉरिटी कौन सी है, constitutional provision related to taxation, and आपको बेयर एक्ट को कैसे रीड करना है, क्योंकि हम जो भी क्लास के अंदर पढ़ेंगे वो सारा का सारा बेयर एक्ट से पढ़ेंगे जी, ठीक है। तो बेयर एक्ट को आपको पढ़ना कैसे है। अच्छा, आप में से किस किस बच्चे ने कभी सुना है कि सेक्शन होते हैं, सब सेक्शन होते हैं, क्लोजेज होते हैं, सब क्लोज होते हैं? एक बार हैंड रेस करना जी। ओके, मतलब सबने सुना है ना। अब मैं आपको फील करवा दूंगा कि आपने सुना क्या है और उसका एक्चुअल मीनिंग क्या है। अभी मैं आपसे पूछ लूंगा ना, अभी मैं आपसे पूछ लूंगा, जैसे मान लो ये आपको मैंने सेक्शन टू दिखा दिया, ये आपके सामने इनकम टैक्स एक्ट है जी, income tax act amended by finance act तेईस, मतलब यही इनकम टैक्स हमारे सिलेबस में एप्लीकेबल है, बिल्कुल लेटेस्ट है। अब अगर मैं तुमसे पूछ लूंगा ना कि जैसे मान लो ये सेक्शन नंबर वन है, ठीक है जी, अब तुम क्या कहोगे सर इसको हम क्या बोलते हैं, सेक्शन, इसको आप क्या बोलते हो, हेडिंग बोलते हो ना, आप इसको हेडिंग बोलते हो, इसको आप सेक्शन नंबर बोलते हो, इसको आप सब सेक्शन बोलते हो, यही तो बोलते हो, बट एक्चुअल में इसको हम हेडिंग नहीं बोलते हैं। और सेक्शन टू में आपने सुना होगा सेक्शन टू में क्लोजेज होते हैं। अब किससे पूछ लो क्लोजेज का मतलब क्या होता है, सर क्लोजेज इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो आपस में इंडिपेंडेंट होते हैं, और जो इंडिपेंडेंट होते हैं वो क्लोज होते हैं। ये बिल्कुल भी सही नहीं है। तो सबसे बड़ी बात है कि एक्ट को पढ़ने का तरीका क्या है, क्योंकि सीएस बनने के बाद ना आपने किसी टीचर की बुक नहीं पढ़नी है, बात ध्यान दो कि आप अगर मान लो क्लाइंट ने क्वेश्चन पूछ लिया, हाँ नहीं भाई साहब एक बात बताना, अमेंडमेंट आई है कंपनी लॉ के अंदर, तो एक बार मेरे को फटाफट से बता दो मेरी कंपनी पर ना इसका इफेक्ट पड़ रहा है, दो मिनट रुक, दो, दो मिनट, मैं एक मिनट पेज पलटता हूं अपने टीचर के बुक के, तो ये हरकतें वहां पे नहीं चलेंगी। वो पता क्या बोलेगा, एक प्रिंट आउट ला के देगा फाइनेंस मिनिस्ट्री का या एमसीए का, ये प्रिंट आउट है, इसको देख के बताओ ये क्या होता है।
ये तो हमने पहले कभी देखा ही नहीं, क्योंकि हमने तो कभी एक्ट कभी खोल के देखा ही नहीं ना भाई। सिंपल से पता है एक्ट की लैंग्वेज के वो हमने कभी देखी ही नहीं भाई। जो हम लिख रहे हैं वही लिखते जा रहे हैं, एक्चुअल में एक्ट में क्या लिखा हुआ किसी को पता ही नहीं। तो एक्ट को पढ़ना कैसे है, किस तरह से हम पढ़ेंगे, वो सारी की सारी बातें भी अब आपके यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे बहुत बढ़िया तरीके से, उसके आप निश्चिंत हो जाओ। अब सुनो ध्यान से जी, अब सबसे पहले यहाँ पे आते हैं, एक बार सारे बच्चे एक बार पेपर का नाम बोल दो, क्या लिखा हुआ है, अच्छे से बोल दो क्या लिखा है जी, एक बार फिर बोल दो। अभी आवाज नहीं आ रही, गुस्सा नहीं करना देखो, ठीक है जी। इधर सुनो ध्यान से जी, अब यहाँ पे एक नाम लिखा हुआ है टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस। अब सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, ओल्ड सिलेबस में ना सिर्फ इस पेपर का नाम था टैक्स लॉज। अगर ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे अपना मॉड्यूल खोल के अभी चेक कर लेंगे, उनके मॉड्यूल के स्टार्टिंग में लिखा हुआ है टैक्स लॉज, और आपके न्यू सिलेबस में इसका नाम पड़ गया टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस। इन्होंने एक वर्ड यहां पे ऐड कर दिया। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन यह है कि पहली बात इन्होंने एक वर्ड ऐड क्यों किया, और दूसरा क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है कि टैक्स लॉज का मतलब क्या है। अच्छा मैं आपसे पूछता हूं, पहला वर्ड क्या लिखा हुआ है? टैक्स, और दूसरा वर्ड क्या लिखा हुआ है? कोई बताएगा यहां पे टैक्स लिखा है मतलब टैक्स एंड प्रैक्टिस लिखा है या टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस लिखा है? लॉज का मतलब क्या है? मतलब लॉज मींस क्या, क्या कहना चाह रहे हैं सर? आप पता तो हमें पता तो ना हमारा पेपर क्या है। हम बाहर जाके बोल रहे हैं भाई क्या पढ़ के आया, भाई टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस पढ़ के आया, भाई उसमें क्या है? टैक्स रेट है भाई, रेजिडेंशियल स्टेटस है, सैलरी है, हाउस प्रॉपर्टी है। अरे भैया उसका मतलब क्या है? टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस का मतलब क्या है? क्यों इंस्टीट्यूट ने नाम रखा? लॉज का मतलब क्या होता है बताओ जी। इसमें रूल्स, रेगुलेशन, सर्कुलर सब कुछ है, बहुत बढ़िया जी। लाइव में एक बच्चा आंसर दे रहा है कि सर टैक्स लॉज इंस्टीट्यूट ने कुछ सोच समझ के रखा होगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, क्या बात है, कितना बढ़िया आंसर आया है। देखो कुछ सोच समझ के, मैं तो सोच रहा था ऐसे ही रख दिया होगा भाई, लिखने के लिए बैठा होगा उसने कहा चल नाम समझ नहीं आ रहा यही रख देते हैं, नालायक। इधर सुनो ध्यान से सर, लोज का मतलब क्या है? लोज का मतलब मल्टीपल लोज। मल्टीपल लोज का मतलब क्या है कि इसमें सिर्फ आपका एक्ट नहीं है, एक्ट है, रूल्स है, रेगुलेशंस है, सर्कुलर है, क्लैरिफिकेशंस है, एक्सप्लेनेशन है, सब कुछ का कॉम्बिनेशन जो है वो आपके इस टैक्स लॉज के अंदर है। मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि सिर्फ हमारे सिलेबस में इनकम टैक्स एक्ट नहीं है, पहली बात तो ये समझो, हमारे सिलेबस में जगह जगह पर रूल्स भी हैं, हमारे सिलेबस में जगह जगह रेगुलेशंस भी आएंगी, सर्कुलर भी होंगे, क्लैरिफिकेशंस भी होंगी, एक्सप्लेनेशन भी होंगी। यार एक बात मेरे को बताओ, आपके कंपनी लॉ वाले पेपर का नाम क्या है? कंपनी। तो आपने कभी सोचा वहां लॉज क्यों लिखा है? आपने क्लास वन स्टार्ट कर दी बस, बट आप जगह जगह क्या नोटिफिकेशन नहीं पढ़ते? पढ़ते हो ना, क्लास में टीचर बोलता है ना एमसी की नोटिफिकेशन, सर्कुलर, क्लैरिफिकेशन, तो वो क्यों पढ़ाए जा रहे हैं? क्योंकि इंस्टीट्यूट ने क्लियरली बोल दिया कि भैया आपके सिलेबस में सिर्फ एक्ट नहीं है, कंपनीज लॉज एंड प्रैक्टिस है। तो लॉज का मतलब ये होता है कि जहां पर एक्ट भी आएगा, रूल्स भी आएंगे, रेगुलेशंस भी होंगी, सर्कुलर भी होंगे, नोटिफिकेशंस भी होंगे, क्लैरिफिकेशन भी होंगी, और आप सब जानते हो इंस्टीट्यूट के भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई थी, एटसेट्रा भी होगा।
सुने आपने नोटिफिकेशन सुनी? अब एक इंस्टीट्यूट ने नोटिफिकेशन निकाली थी, कह रहा बच्चों को सब पढ़ना है, एक्ट, रूल्स, रेगुलेशन, नोट्स पे और फिर लास्ट में एटसेट्रा। तो सिंपल सी बात ये लेकर के आ रही है कि हमारे सिलेबस में सिर्फ एक्ट एप्लीकेबल नहीं है, सब कुछ का कॉम्बिनेशन जो है वो हमारे सिलेबस में एप्लीकेबल है। अच्छा, फिर एक वर्ड इन्होंने और जोड़ दिया, क्या लिखा है यहाँ पे? प्रैक्टिस। प्रैक्टिस का मतलब क्या? प्रैक्टिकल एक्सपोजर। अच्छा, प्रैक्टिकल एक्सपोजर मतलब क्या? मतलब बहुत वर्ड एक यूज हो रहा है प्रैक्टिकल एक्सपोजर। क्या होता है प्रैक्टिकल एक्सपोजर? क्या? अच्छा, रियल लाइफ में अप्लाई कैसे हो रहा है वो आपको यहां बैठ के कैसे पता लगेगा? भाई मैंने कहा ना एक वर्ड बहुत यूज हो रहा है, मतलब एक चीज तो मैं देख रहा था, first time in India practical exposure. तो प्रैक्टिकल एक्सपोजर मींस क्या भाई? मतलब बात बोलने से थोड़ा खत्म होगी। प्रैक्टिकल एक्सपोजर मींस क्या भाई? अब सुनो ध्यान से, प्रैक्टिकल एक्सपोजर मींस क्या, आपको मैं दिखाता हूं। प्रैक्टिकल एक्सपोजर का मतलब ये होता है, मैंने आपको पहले भी क्या बोला कि इंस्टीट्यूट तुम्हें एग्जीक्यूटिव में टैक्स पढ़ा रहा है, उसके बाद प्रोफेशनल में उसको पता है बच्चे टैक्स नहीं लेते, क्योंकि बच्चे सीएस में कह रहे हैं भाई टैक्स के पेपर निकल जाए, बाकी सब कुछ सही है, और उसको पता है कि प्रोफेशनल में बहुत कम बच्चे ऑप्ट करेंगे। तो प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है कि जो भी आप चीजें पढ़ रहे हो उसका प्रैक्टिकल लाइफ में इंप्लीकेशन किस तरह से होगा, जिसमें तुम्हें फील कराता हूं। जैसे आपको मैं एक दिखाता हूं, इधर सुनो ध्यान से। अब आपके सामने ना एक बार अब यहां पे चेक करना जी, ये देखो एक बिल दिया हुआ है आपको। इस बिल में ना अगर आप ध्यान से पढ़ोगे, मुझे नहीं पता आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा, एक बिल अगर आप यहां पे चेक करोगे तो यहां पे देखो क्या लिखा है, क्या लिखा है, कढ़ाई है, है कढ़ाई झींगरा, ये क्या होता है भाई, झींगा, कढ़ाई झींगा पता नहीं किसने खाया है, आठ सौ पचानवे रुपए का। मेरा बिल नहीं है, मैं पहले बता दूं, ठीक है ना, मैं ये खाता। मुर्ग, ओ भाई साहब लबाबदार, ठीक है चलो छोड़ो यार इसको, सुबह सुबह क्या बातें आ रही हैं। ए पनीर मखनी चार सौ पचानवे, तंदूरी रोटी एटी नाइन। अब सुनो ध्यान से, लास्ट में ना यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सीजीएसटी, एसजीएसटी और सर्विस चार्ज। आपको बिल में क्या कभी आपने ऐसा बिल देखा है? क्या आपने कभी ऐसा बिल देखा है? क्या आपके बिल में जीएसटी लगा होता है? क्या आपने बिल में कभी सर्विस चार्ज भी लगा देखा है? किस किसने कभी अपने बिल में सर्विस चार्ज लगा हुआ देखा है जब भी आप रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो? और जो बच्चे कह रहे हैं नहीं देखा, मैं आपकी जानकारी के लिए बताऊं, लगा है, आपने बिल ही नहीं देखा। फिर मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि हम कभी बिल देखते कब हैं, दूसरों की पार्टी में जाना होता है, हम पार्टी दे तो बिल देखें, क्योंकि पैसे जहां हमें देने हैं। तेरा भाई की ईटी क्लियर हुई, तेरा भाई पार्टी देगा, हाँ भाई पार्टी तो देगा भाई, तेरा भाई पार्टी देगा भाई, हम तो घुस गए वहां पे, भाई क्या खाएगा भाई, एक मैकडी का बर्गर खाऊंगा जी। अच्छा बर्गर बर्गर आपने मंगा लिए, बिल, और मैं बता रहा हूं अगर आपने पार्टी भी दी है तो भी आपने बिल कभी ध्यान से चेक नहीं किया। नाइंटी परसेंट केस में क्या होता है, वेटर बिल लेके आता है वो ब्लैक सी डायरी के अंदर, ब्लैक सी डायरी के अंदर बिल लेके आता है, हम देखते हैं नौ सौ पचास रुपए, कार्ड निकाल के नौ सौ पचास रुपया पेटीएम कर दिया, कभी आपने चेक नहीं किया उस बिल में लगा क्या हुआ है।
वो बिल वहीं का वहीं धरा रह गया उस बुक के अंदर, या आपने उठाया उसको मोड़ा, अपना नाक पाक साफ किया और अपना बस आपने डस्टबिन में गिर दिया। आधे बच्चे काम करते हैं। मैं एक देख रहा था एक कपल अपने बच्चे का नाक साफ कर रहा उस बिल से, मैं कहा टिश्यू ले लो कम से कम, मतलब यहाँ पे नंबर छप जाएंगे उसके नाक पे ऊपर। बच्चा घूम रहा है नंबर लेके, GST, SGST, CGST, service charge यहां लगा उसके। दूसरे लोग बोल रहे हैं भाई ये क्या लगा के आया है, कह रहा मेरी माँ ने लगाया है तो। <laughs> ऐसा होता नहीं होता, कई बार ऐसा होता है सर, मतलब पेपर से ही कई बच्चे तो अखबारों से साफ करते हैं, अखबार छप जाती है, न्यूज छप जाती है उनके मुंह के ऊपर। अब एक बात मेरे को सोच के बताओ, प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन मींस क्या, कि यहां पे ये जीएसटी दो सौ अट्ठाईस रुपए ये निकला कैसे है, सर्विस चार्ज यहां पे क्यों लगा है, ये प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन, इसको बोलते हैं प्रैक्टिस। ये तुम्हें पता होना चाहिए। इंस्टीट्यूट ये बात कह रहा है कि आंखें बंद करके मत पढ़ लेना भाई, ये नहीं कि हाँ तुम घर चले गए, पापा ने बोला बेटे एक बात बता, आपके पापा जॉब करते हैं, बहुत ध्यान सुनना, आपके फादर जॉब करते हैं, तो आपके फादर ने बोला बेटे ग्रेचुटी मिलेगी, पेंशन मिलेगा, पीएफ मिलेगा, तो एक बार बताइए मेरी इनकम निकाल के। पापा इनकम निकाल के? पापा ये नहीं मुझे पता इनकम निकाल के, मेरे को तो बस इतना पता है सैलरी का मतलब ये होता है, ये चीजें ऐड होती हैं, वो चीजें नहीं। आपको प्रैक्टिकल इंप्लीकेशंस भी पता होनी चाहिए कि how to compute salary. आपको मैं दिखाता हूं सर, ये आपका एक रिटर्न का फॉर्म है आईटीआर वन। अब ये आईटीआर वन भरना कैसे है, मैं तुम्हें यहां खड़े होकर प्रोविजन तो बता दूंगा, बट मैं आईटीआर वन खोल के दूंगा वो तुम्हें नहीं पता होगा। आईटीआर वन कब भरते हैं तुम्हें यह भी नहीं पता होगा। आईटीआर वन तब भरा जाता है अगर आपकी सैलरी की इनकम है, एक घर है और अदर सोर्स की इनकम है, बस। बिजनेस की इनकम पे और कैपिटल गेन की इनकम पे आईटीआर वन भरा ही नहीं जाता। टोटल आईटीआर वन से लेकर आईटीआर सेवन तक सात फॉर्म होते हैं। तो ये तुम्हें पता हो कि कौन सा आईटीआर कब भरना है, क्या कि तुम्हें, तुम्हारे अगर घर वाले तुमसे पूछें तो पहली बात ये ना बोलो कि मैं सीएस कर रहा हूं मैं टैक्स क्यों बताऊं। ये बात अगर तुम्हारे मुंह पर आ गई मेरे पढ़ने के बाद, मेरे पढ़ाने का फायदा ही नहीं है फिर। क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चे के दिमाग में, सीएस के दिमाग में क्या होती है, मैं क्यों बताऊं टैक्स का, सीए है ना यार, कम ऑन यार। अगर आपने, मैंने कहा ना सबसे पहले इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना कि आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस हो कि आपको भी उसके मुकाबले टैक्स पता है। तो सिंपल सी बात यह निकल के रही है, आपको हर चीज की नॉलेज होनी चाहिए, इसलिए उसने सारा कंबाइन कर दिया टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस, कि आपको छोटी छोटी बातें, हाँ डिटेल में नहीं, छोटी छोटी बातें आपको प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन की पता हो, ये पता हो कौन सा आईटीआर कौन फाइल करेगा, कैसे फाइल करेगा, जी आपके बिलों में जीएसटी एसजीएसटी कैसे कैलकुलेट होता है, जीएसटी नंबर को प्रैक्टिकली हम कैसे चेक करते हैं, जीएसटी की वेबसाइट पे काम कैसे होता है, ये बातें आपको थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए। ये सारी बातें इस बार इन्होंने न्यू सिलेबस के अंदर एडिशनल ऐड की हैं, बस ये बात ध्यान दो।
तो इसलिए इन्होंने नाम क्या दे दिया, टैक्स लॉज एंड प्रैक्टिस। ये बात क्लियर है? तो अब यहाँ पे एक बार चेक करना जी, आपके पेपर का नाम क्या बोल दिया, tax laws and practice. C S executive new syllabus में ग्रुप नंबर टू आपका पेपर नंबर सेवन, और ओल्ड सिलेबस में ग्रुप नंबर वन है, पेपर नंबर आपका फोर है, ओल्ड सिलेबस के अंदर ग्रुप नंबर वन में आता है जी। अब यहाँ पे मेन पॉइंट पे आने से पहले फटाफट से क्लियर कर दूं, आपके टैक्स इंस्टीट्यूट ने दो तरह के दिए हैं जी। कौन कौन से टैक्स हैं, एक तो डायरेक्ट टैक्स और दूसरा, बोलते रहो साथ साथ, कौन कौन से दिख रहे हैं आपको, डायरेक्ट टैक्स और, अच्छा अब डायरेक्ट टैक्स हमारे सिलेबस में कितने नंबर का है, ये सिक्सटी मार्क्स का है, और ये हमारे सिलेबस में चालीस नंबर का है, जबकि न्यू सिलेबस में दोनों पचास प्लस नंबर के थे। अरे किसी को पता है इंस्टीट्यूट ने डीटी को ज्यादा क्यों कर दिया, आईडीटी कम क्यों कर दिया? उसका रीजन है, उसका रीजन ये है कि बच्चा ओल्ड सिलेबस वाला, अगर ओल्ड सिलेबस वाला बच्चा मेरे सामने बैठा है, ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे पता क्या करते थे, सिर्फ जीएसटी जीएसटी कस्टम अच्छे से पढ़ के चले गए, पचास नंबर का वो है, पचास में से दस पंद्रह नंबर का इनकम टैक्स पढ़ लिया, चालीस पैंतालीस आ गए, बच्चा कह रहा है शुक्र है भगवान का टैक्स निकला। नाइंटी परसेंट बच्चे के इनकम टैक्स में रूह कांपती है। मैंने हाथ भी नहीं बोला, मैंने क्या बोला, रूह। उसको बोल दो ना income, income, income tax, P, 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 PUBG, PG, उसको पीजीपी नहीं बोला जा रहा उससे। एक बच्चा मेरे को यूट्यूब पे कमेंट में लिख के बोलता, कहता sir PGBP capital gain salary house property छोड़ जाऊं काम चलेगा? मैं कहा चलेगा, अगली, अगले छह महीने के बाद चल जाएगा। आपने मेन चैप्टर ही छोड़ दिए। प्रॉब्लम क्या बच्चे को वो समझ में नहीं आ रहे, और अगर आ रहे हैं तो उसके दिमाग में एक इमेज बना दी गई है कि तुम्हारा मेन कोर एरिया टैक्स का नहीं है। सर आपको पता है सारी गेम मेंटल लेवल की होती है। मैं तुम्हें दिन में दस बार बोलूंगा तुम्हारा काम आगे टैक्स का नहीं है, तुम टैक्स पढ़ना बंद कर दोगे, और अगर पढ़ोगे भी तुम्हारा मन नहीं लगेगा। क्यों? तो तुम्हारे दिमाग में क्या घूमेगा कि मेरा काम तो उसका है ही नहीं, मैं पढ़ूं क्यों? अरे नालायक को ये तो सोच लो, इंस्टीट्यूट इसके बिना तुम्हें डिग्री नहीं देगा। और पेपर सब्जेक्टिव है, बड़े बड़े क्वेश्चन सोल्व करने हैं, प्रैक्टिस करनी है, वो मजाक की बातें नहीं रह गई। सबसे बड़ा मॉड्यूल है, इंस्टीट्यूट पागल नहीं है। अगर हमारे लिए मेन कोर एरिया नहीं होता वो चार सौ पांच सौ पेज का मॉड्यूल खत्म करके अपनी जान छुड़ा देता। क्यों वो हजार पेज का दे रहा है? उसको पता है उसने तीन पेपर ग्रुप टू में क्यों रखे हैं, उसको पता है कि ये चार पेपर के साथ नहीं संभल सकता। आप चेक करो सिक्योरिटी लॉ का मॉड्यूल साढ़े पांच सौ पेज का होगा। आपने मॉड्यूल कभी खोले नहीं होंगे, खोले वैसे मॉड्यूल खोले खोले तो एक बार खोल के जाके देखना। सिक्योरिटी लॉ साढ़े पांच सौ पेज का है, ईबीसीएल भी आई थिंक छह सौ साढ़े छह सौ पेज का ही होगा, इतना आई थिंक होगा। छह सौ और पांच सौ कितना हो गया, ये अकेला हजार पेज का है। तो आप समझ सकते हो क्यों एक, क्यों उसने तीन पेपर रखे, उसको पता है कि आप चार रखेंगे तो जिंदगी भर पास नहीं हो पाएंगे।
तो इसलिए तो बहुत सोच समझ के प्लान की है कि इसको तरीके से पढ़ना, हर पेपर जरूरी है। एक गाड़ी के पहले ग्रुप में चार टायर हैं, दूसरे में तीन टायर है, अगर एक पंचर हो गया गाड़ी काम नहीं करेगी। सिंपल सी बात है ये। कोई बोले कि तुम्हारा कोर एरिया टैक्स नहीं है, नहीं है, क्या इसके बिना मेरे पेपर निकलवा दोगे तो मैं नहीं पढ़ूंगा? और क्या निकालने के लिए पढ़ना पड़ेगा? नहीं पढ़ना पड़ेगा, और अच्छे से पढ़ना पड़ेगा तभी क्वेश्चन सोल्व होंगे, आप सब जानते हो, ठीक है जी। तो दो हमारे सिलेबस में है। अब इन्होंने क्या कर दिया, साठ नंबर का, क्योंकि बच्चे मजे लेते थे, इंस्टीट्यूट ने कहा तुम्हारे मजे मैं लेता हूं। अब जब तक तुम ये नहीं पढ़ोगे ना, करते रहो चालीस नंबर का पेपर क्या है, ऑब्जेक्टिव है सब्जेक्टिव, चालीस में से चालीस तो मिलेंगे नहीं, चालीस में से मिलेंगे तीस बत्तीस, और तुम्हें अगर अच्छे नंबर लेने हैं तो ये अच्छे से करना पड़ेगा। इसलिए उसने क्या कर दिया, वेटेज इंक्रीज कर दी डायरेक्ट टैक्स की और इनडायरेक्ट टैक्स की कम कर दी। उसका दूसरा रीजन सुनो, दूसरा, आप में से कितने बच्चों के फादर जॉब करते हैं? लाइव वाले बच्चे भी साथ साथ आंसर दें जी। आप में से कितने बच्चों के फादर साहब जॉब करते हैं? चलो, कितने बच्चों के फादर साहब बिजनेस करते हैं? ओके, बाकी जॉब करते हैं, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाना है, सब मोह माया है। अरे ना, कुछ तो करते होंगे, मतलब पापा ऐसा तो नहीं है कि वेले बैठे सट्टा के सट्टा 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 तो नहीं खेलते ना, मतलब कुछ तो करते होंगे। जैसे मेरे पापा की दुकान है, मेरे पापा बिजनेस करते हैं, तो उसमें खुल के बोला करो, शर्माओ मत, क्योंकि पहली क्लास में ना कई बार ना, अच्छा पहली बात तो मेरे को देख के घबराना मत, ठीक है, मतलब मेरे को अपना दोस्त ही समझना। मैं थोड़ा क्लास में अलग मोड में होता हूँ, क्योंकि मेरे को लगता है क्लास में सिंसियरिटी बहुत जरूरी है। पढ़ाई के टाइम पढ़ाई, आप दो घंटे के बाद मुझसे मिलोगे, मैं आपको आप, आपकी तरह ही मिलूंगा, और आपने मेरे यूट्यूब पे INSTAGRAM पे हरकतें देखी होंगी, ठीक है ना। तो मैं ऐसा हूं क्योंकि बचपना कभी जाना नहीं चाहिए। अगर इंसान के अंदर से बचपना ही मर गया, वो इंसान ही मर गया, मेरा मानना ये है। बट जब पढ़ाई हो रही है, सिर्फ पढ़ाई, आप मेरे सामने बैठे हो बिल्कुल सिंसियर होकर बैठे, क्योंकि ये हमारा करियर है, करियर से मजाक नहीं चलेगा। और मजाक अगर करवाना भी होगा, आपने फीस मुझे पूरी दी है, यहाँ पे मुजरा मुजरा करना होगा मैं करके दिखा दूंगा, ठीक है, उसकी आप टेंशन छोड़ दो। अब सुनो एक बार दोबारा से, कितने बच्चे लाइव वाले बच्चे बताएं, कितने बच्चों के फादर साहब सैलरी क्लास पर्सन है? अच्छे से एक बार हैंड करो। सैलरी, सैलरी समझ गए ना, मतलब किसी कंपनी के एम्प्लॉई हैं। चलो, और कितने बच्चों के फादर साहब बिजनेस करते हैं? अच्छा, आप एक बात ऑब्जर्व कर पा रहे हो, क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हो कि ऑलमोस्ट सौ परसेंट पॉपुलेशन जो इंडिया में रहती है, ऑलमोस्ट या तो वो बिजनेसमैन है या वो सैलरी क्लास है। मेरी बात समझना ध्यान से, मैंने क्या बोला, बहुत कम बच्चों के फादर ऐसे होंगे, तेरे पापा क्या कर रहे हैं, घर बैठे हैं, रेंटल इनकम आ रही है बस। बहुत कम लोगों के फादर ऐसे होंगे, बहुत कम लोगों के फादर ऐसे होंगे जो घर बैठे होंगे, सिर्फ इंटरेस्ट की इनकम आ रही हो। एक परसेंट पॉपुलेशन हो सकती है, नाइनटी नाइन परसेंट पॉपुलेशन या तो सैलरी क्लास होगी या बिजनेस क्लास होगी। अब एक बात मेरे को बताना, आप में से किन किन के फादर इनकम टैक्स पे करते हैं? एक बार अच्छे से एड्रेस करो। और किन किन के फादर जीएसटी में, मतलब जीएसटी पे करते हैं, जो जीएसटी में कवर है?
अब ये आपके सामने मैं रियलिटी दिखा रहा हूं, क्यों 40 का और क्यों 60 का है, क्योंकि इनकम टैक्स ऑलमोस्ट हर घर में है। आप समझो सर इंस्टीट्यूट की, पहले समझो इंस्टीट्यूट ने सिलेबस कैसे बनाया है। उसको पता है इनकम टैक्स तो हर घर में है, इनकम टैक्स की क्वेरीज हर घर में। आपके फा-, फादर ये बोलते रहते होंगे बेटा टैक्स बचाना है, वो कभी ये नहीं बोलते होंगे जीएसटी बचाना है, वो बोलते होंगे इनकम टैक्स बचाना है। तो उसने वेटेज इंक्रीज कर दी, क्योंकि अगर इसकी नॉलेज ही नहीं है तुम तो आगे जाके सीएस का नाम ही खराब कर दोगे। तुम तो सीधा अपने पापा के मुंह में बोल दोगे पापा पहली बात तो टैक्स हमारे सिलेबस का नहीं है, हमारा कोर नहीं है, दूसरी बात इनकम टैक्स मैंने पढ़ा ही नहीं। हाँ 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 हाँ, पापा कहेंगे तेरे को डिग्री क्या दिलवाई मैंने बेटे, कुछ तो कर, मेरे, मेरे किसी काम तो बात हूं। पापा मैं कंपनी के काम आऊंगा, मैं सिर्फ कंपनी के ही काम आ सकता हूं पापा। बेटे फिर मेरी कंपनी तो है नहीं, और तेरे मामे की भी कंपनी नहीं है, तेरे मौसे की भी कंपनी नहीं है, तू तो हमारे फिर किसी काम का ही नहीं है। पापा वो आपकी मर्जी है। आप समझना कहना क्या चाह रहा हूं, क्योंकि आपके हर घर में हर कोई ना कोई पर्सन इनकम टैक्स पे करता होगा, उसकी नॉलेज अगर आपको नहीं होगी तो पढ़ने का फायदा ही क्या फिर। तो पहली बात तो इसको एज ए सब्जेक्ट मत मान के चलना। मेरी क्लास में अगर आप बैठे हो, आप ये मान के चलना कि ये मेरी जिंदगी का पार्ट है और मैं तुम्हें बना दूंगा। अब आज तुम्हें फील नहीं होगा, बैच खत्म होने तक तुम खुद मेरे पास आओगे, सर बाकी पेपर तो पढ़ रहे हैं, इसको पढ़ने का एक अलग मजा आ रहा है, ये जिंदगी बन चुकी है मेरी, इससे मेरे को ना प्यार होना स्टार्ट हो गया है। ऐसा पहली बार हुआ 17-18 सालों में कि कोई आए जाए मेरे दिल के ख्यालों में। जब सोता हूं तो टैक्स आता, मम्मी ने भी एक दिन मार दिया, कह रहे बेटे सोने तो दिया कर कम से कम, सोते हुए भी salary, house property, PGP, capital gain कर रहा होता है। ठीक है, तो इस तरह से आपको पढ़ना है, बस ये पर ध्यान दो। ठीक है जी, अब फटाफट से बोल दो डायरेक्ट टैक्स कितने नंबर का है? 60। और आईडीटी? अच्छा, अब डायरेक्ट टैक्स में एक बार फटाफट से बताओ जी, डायरेक्ट टैक्स में इनकम टैक्स कितने नंबर का है? 60। इंटरनेशनल टैक्सेशन एक होता है, वो आपका सीएस प्रोफेशनल में अगर आप ऑप्शन करोगे तो आएगा, नहीं तो ये आपको पढ़ना ही नहीं जिंदगी भर कभी। उसके बाद इनडायरेक्ट टैक्स में दो टैक्स हैं, जीएसटी और कस्टम। अच्छा एक बार मेरे को बस ये बोल दो, इनकम टैक्स, जीएसटी और कस्टम कितने टैक्स हमें पढ़ने हैं? तीन। कौन कौन से? कोशिश करो आप बोल सकते हो। पहला क्या है? इनकम टैक्स, जीएसटी और, एक बार फिर बोलो पहला क्या पढ़ना है, दूसरा और तीसरा। अच्छा आप मेरे को बताओगे इनकम टैक्स मतलब क्या? टैक्स का मतलब तो बाद में बताऊंगा, उससे पहले जो आपके दिमाग में आ रहा है इनकम टैक्स 60 नंबर का है, 60 नंबर का, ऐसा 60 नंबर में क्या है? इनकम टैक्स मींस क्या बताओ? इनकम टैक्स जो जो उस इनकम पे जो टैक्स लगता है। चलो और, और कोई बताना चाहता हूं इनकम टैक्स मतलब क्या?
ऐसे इनकम जिस पे टैक्सेस लगते हैं, ओके ओके ओके, और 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 कोशिश करो, आप बोल सकते हो, अंदर आपकी आवाज है, अगर आप बोलोगे तो लगेगा, आपको फील होगा अच्छा कि भाई साहब मैं तो बोल रहा हूं जी। लास्ट में कोई बच्चा, बिल्कुल हाँ जी आप बैठे हो, हाँ जी, क्या नाम है आपका? नेहल। नेहल जी, क्या इनकम टैक्स मतलब क्या आपको लग रहा है कि क्या होगा इनकम टैक्स मतलब? जो भी हमने इनकम अर्न की। अच्छा नाम से कितना सिंपल सा नहीं लग रहा कि इनकम टैक्स मतलब टैक्स ऑन इनकम, बट फिर 60 नंबर में क्या ऐसा? बच्चा कह रहे ले इसमें क्या, आपने जितनी इनकम कमाई उस इनकम पे हमें टैक्स निकालना होगा, वही तो इनकम टैक्स है। सर वो कहना आसान है, एक्चुअल में सबसे बड़ी मुद्दा यह है कि हाउ टू कंप्यूट इनकम। मेरे को अभी तक याद है फेस टू फेस क्लास सन 2018, उस टाइम लाइव नहीं होता था कोविड से पहले। अब तो लाइव तो अब आजकल तो लाइव यूट्यूब, अब अप्रोक्सीमेट 200 बच्चा इस टाइम लाइव बैठा है, तो आजकल तो ये जमाना है। रिवीजन क्लास में कम से कम दो दो हजार बच्चा लाइव बैठा होता है। आजकल तो लाइव का जमाना है, फेस टू फेस थोड़ा सा पहले से कम हो गया, बट अब दोबारा से फेस टू फेस उठना स्टार्ट हो गया है। तो हुआ क्या, जब 2018 में ना बच्चे पता क्या करते थे, मेरी क्लास के अंदर मैंने सात सात सौ बच्चा भी एक बैच के अंदर पढ़ाया हुआ है, क्योंकि फेस टू फेस होता था, सारे बच्चे बिहार से कहीं कहीं से आ रहे हैं, सारे बच्चे फेस टू फेस, बहुत बड़ा ऑडिटोरियम होता था, वहां बच्चे बैठते थे, जो बच्चे 17-18 के अगर मेरे को जानते हैं। और मैंने उस टाइम काफी फेसबुक पे फोटोज भी डाली थी, क्योंकि फेस टू फेस का जमाना था। बच्चे क्या करते थे उस टाइम, मेरी फीस होती थी टैक्स की 14,000। हैं? कितनी होती थी? आजकल तो 14,000 पूरे ग्रुप की है। मेरी सिर्फ फीस होती थी 14,000 टैक्स की। बच्चा पहली क्लास में क्या करता था, 14,000 मल्टीप्लाई 600, गाबा ही छाप रहा है। ये आदत होती है बच्चों की पहली। और ये कोई इसमें बुरी बात नहीं है, हम भी ऐसे करते थे जब हम पढ़ते थे अपने टीचर से, उनके वहां भी 800 बच्चे होते थे, उनकी फीस थी 22,000। सर मैंने बाईस बाईस हजार रुपए के अंदर कोचिंग ली है एक पेपर के सीए के अंदर, आज से 10 साल पहले की बात कर रहा हूं। आपने सीनियर से कभी पूछना, उस टाइम ये 20,000 22,000 एक पेपर की फीस थी, आज तो ग्रुप मिल जाता है। बच्चे क्या करते थे, हम क्या करते थे, 22,000, भाई साहब 800 बच्चा, मैं तो नीचे ही गिर गया। मैंने कहा भाई साहब क्या छाप रहा है, बट आपकी एक कैलकुलेशन गलत है। ये कैलकुलेशन गलत क्यों है, एक बात बताओ सर, अगर मान लो मेरी फीस 8,000 या 14,000 पे है तो वो तो मेरी ग्रोस फीस है ना, उसमें काफी सारे मेरे खर्चे भी तो हैं, मेरी बुक्स की कॉस्ट है, इलेक्ट्रिसिटी है, इतना सारा स्टाफ है, इतने सारे खर्चे हैं, तो उनको माइनस करने के बाद जो इनकम आएगी वही तो मेरी इनकम होगी। तो हाउ टू कंप्यूट इनकम, ये सबसे बड़ा मैटर है, दैट इज इनकम टैक्स हमारे सिलेबस में 60 नंबर का है, क्योंकि पूरी की पूरी कंप्यूटेशन कैसे करनी है वो बहुत बड़ी चीज है। तो 60 नंबर में ना आपको पूरा ब्रह्मांड पढ़ने को मिल जाएगा कि हमें इनकम क्या होती है, इनकम निकालनी कैसे होती है, किस तरह से टैक्स होते हैं, क्या टैक्स के रेट होते हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर आपने दिसंबर में टैक्स पढ़ा है या नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा तो अच्छी बात है, पढ़ा है तो मैं बता दूं सबसे ज्यादा चेंजेस इस बार चैप्टर नंबर 1 के अंदर है, टैक्स रेट में चेंजेस आ चुके हैं।
टैक्स रेट में चेंजेस आ चुके हैं सर। एक स्कीम होती है वन वन फाइव बीएससी की, एक स्कीम होती है, आपको मैं आगे रख के बताऊंगा, उसमें बहुत मेजर चेंज आए हैं। सरचार्ज एक होता है, सरचार्ज में चेंज है। तो चैप्टर नंबर वन सबसे इंपॉर्टेंट होगा हमारा इनकम टैक्स का, क्योंकि इसी के बेस पे हम पूरे इनकम टैक्स में इनकम कंप्यूट करेंगे। ठीक है जी। तो साठ नंबर में पूरा इनकम टैक्स आपको पढ़ने को मिलेगा। उसके बाद जीएसटी अप्रोक्सीमेट पैंतीस से लेकर छत्तीस नंबर तक का होगा, कस्टम चार पांच नंबर का होगा। ये मेरे खुद की वेटेज है, इंस्टीट्यूट ने नहीं बताई। मैं पहले ही बता दूं, कोई आप मॉड्यूल में ढूंढो आप कहो जी कैसे, तो अप्रोक्सीमेट इतने नंबर का ही आएगा, क्योंकि जीएसटी आपका बहुत ज्यादा दिया हुआ है, तो पैंतीस से छत्तीस नंबर का ये बन सकता है, चार से पांच नंबर के अंदर कस्टम बन जाएगा जी। ठीक है जी। अब यहां पे एक बार आ जाते हैं जी, अब इसमें वापस आऊंगा, उससे पहले एक बार आपको एक चीज और बता दूं। अब यहां पे एक बार आ जाओ, इस पॉइंट पे आओ, रेलिवेंस ऑफ अमेंडमेंट्स। अब सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं जी। अब ये लाइव वाले बच्चे खास तौर पे ध्यान दें, क्योंकि लाइव में काफी सारे बच्चे ऐसे बैठे हैं जिन्होंने मे भी पहले एग्जाम दिए होंगे, ठीक है जी, और वो सोच रहे होंगे अमेंडमेंट्स कितनी आई हैं, और आपके में अगर आप में से कोई बच्चे ने पहले एग्जाम दिए हैं, अगर पहली पहली बार पढ़ रहे हो फिर तो अच्छी बात है, अगर पहले एग्जाम दिए तो आपके बहुत काम की चीज है। सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं जी। अब दो अटेम्प्ट मैंने लिखी हैं, या तो जून चौबीस या दिसंबर चौबीस। सबके एग्जाम ऑलमोस्ट कब हैं जी? जून चौबीस। बट अगर दिसंबर चौबीस में भी आपके हैं, अगर कि कोई दिसंबर चौबीस वाला भी बैठा है तो भी घबराए मत। अब सुनो ध्यान से, अगर आपके एग्जाम जून चौबीस के अंदर है या दिसंबर चौबीस के अंदर है, इनकम टैक्स, जीएसटी और कस्टम, ये तीन टैक्स हमारे सिलेबस में है। अब इसमें अमेंडमेंट कौन सी आनी है वो सुना ध्यान से। आज हमारी डेट क्या है? आज हमारी डेट है सात जनवरी दो हजार पच्चीस, नहीं चौबीस, चौबीस, चौबीस। अच्छा, अगला महीना कौन सा है? फेब का। आपको पता है फरवरी में बजट आता है? किस किस को पता है फरवरी में बजट आता है? एक बार हैंड रेस करना। ओ क्या बात है, सबको ही पता है। चलो अच्छा, कौन सी फरवरी को आता है अप्रोक्सीमेट? एक फरवरी को बजट आता है ना, सबको पता है। एक बात मेरे को बताना, एक फरवरी को बजट आता है, अच्छा बजट पेश कौन करता है? फाइनेंस मिनिस्टर। बिल्कुल, क्या बात है, क्या बात है, फाइनेंस मिनिस्टर पेश करता है। अच्छा, फाइनेंस मिनिस्टर हमारे देश का कौन है? राहुल गांधी है? निर्मला, इज्जत से नाम लो थोड़ा, श्रीमती, मेरे पीछे बोलो, श्रीमती निर्मला सीतारमन जी। ऐसे बोल रहे हो तुम निर्मला सीतारमन जैसे तुम्हारी सहेली है। बजट कौन बनाएगा? अरे वही निर्मू, निर्मू बनाएगी, अपनी निर्मू बनाएगी, उसके अंदर अमेंडमेंट आएगी। कई लोग तो ऐसे बोलते हैं, ठीक है, थोड़ा इज्जत दिया करो यार, एक पोस्ट है, फाइनेंस मिनिस्टर है, आप भी कभी वहां तक पहुंच सकते हो। आप सुनना, आप कभी वहां तक पहुंच गए, आपका कोई नाम लेके पुकारे, थोड़ा सा अजीब सा लगेगा ना। तो अगर मान लो वो हमारी क्लास देख रही हूँ, क्या तो देख रही हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है। बच्चा कह रहा है आपकी क्लास देख रही, नहीं हो सकता है, क्या पता उनको देखो इतने सारे आप में से कोई फाइनेंस मिनिस्टर बनेगा ना, तो क्या पता वो आप में से सिलेक्ट करके वहां ले जाएं कि नहीं ये बच्चा अच्छा है। तो सुनो ध्यान से, श्रीमती निर्मला सीतारमन जी वो हमारे देश की फाइनेंस मिनिस्टर है, ठीक है। वो इस फरवरी को, एक फरवरी को बजट निकालेंगे, सबने जरूर देखना है, चाहे तुम्हें पल्ले पड़े जीरो, उसमें टेंशन नहीं लेनी, वो मैं समझा दूंगा तुम्हें, बट देखना जरूर है। अच्छा, इस बजट में क्या कोई टैक्स में चेंज आएंगे? नहीं आएंगे। कैसे पता आपको?
नहीं, बजट में चेंज निर्मला सीतारमन जी लाएंगी नहीं लाएंगी? वो तो लाएंगी ना। बच्चा अगर नहीं आएंगे, मैंने कह दिया निर्मू नहीं लाएगी, निर्मू मेरी सहेली है, निर्मू, सॉरी, निर्मला, निर्मला सीतारमन जी तो चेंज लाएंगी ना, वो आपको देख के थोड़ा लाएंगी कि तुम्हारे सीएस में आएगा नहीं आएगा, वो तो देश की फाइनेंस मिनिस्टर है, तो चेंजेस तो आएंगे। मान लो, मान लो, मान लो इस बजट में भाई साहब इन्होंने टैक्स रेट फिर चेंज कर दिया। चैप्टर वन अभी हमें पढ़ना स्टार्ट करना है, होपफुली आज या कल तो नहीं कर पाऊंगा क्योंकि आज मुझे क्लैरिफिकेशन और बहुत सारा टैक्स के बारे में आपको बताना है, देन फिर चैप्टर वन पे आऊंगा। तो मान लो हमने चैप्टर वन स्टार्ट किया इनकम टैक्स का, उसमें टैक्स रेट हमने करने स्टार्ट कर दिए। मैं तुम्हें क्वेश्चन करा रहा हूं, दबा दब हम क्वेश्चन कर रहे हैं, बच्चा लगा पड़ा भाई साहब, कैलकुलेटर तोड़ रहा है भाई साहब, बच्चा कह रहा कर दिया हमने चैप्टर नंबर वन, पापा की इनकम बताओ, पापा की इनकम पे टैक्स भी निकाल दिया, बजट आ गया। निर्मला सीतारमन जी उधर से बोल रही हैं, उधर से एक वर्ड आया सरचार्ज अब चालीस परसेंट, आपने नोट नोटबुक उठाई अपनी, पच्चीस परसेंट, इधर चालीस, पच्चीस, अब क्या करें? मतलब उधर से एक बजट आ गया, उसमें अमेंडमेंट्स आ रही हैं और उसने टैक्स रेट कुछ अलग बोल दिए, हमने कुछ अलग लिखे हैं, पॉसिबल है या नहीं है? बिल्कुल पॉसिबल है। अब क्या करना है? क्या ये आने वाला बजट हमारे जून चौबीस के एग्जाम में आएगा नहीं आएगा? क्योंकि वो जून चौबीस से पहले आएगा। अब अगर वो जून चौबीस से पहले आ रहा है तो क्या वो हमारे सिलेबस में कवर है या नहीं है? अरे जो जो बच्चे जो जो बच्चे कहना चाह रहे हैं यस कवर है, मतलब मन में जो तुम्हारे आ रहा है, चलो। और जो जो बच्चे कह रहे हैं सर वो कवर नहीं है, ओके क्या बात है। अरे दिसंबर चौबीस में एप्लीकेबल है या नहीं है? दिसंबर चौबीस वाले जो कह रहे हैं दिसंबर चौबीस में आएगा, तो कान खोल के सुन लो, ना जून चौबीस में आएगा ना दिसंबर चौबीस में आएगा। सुनो ध्यान से, सुन एक सेकंड, एक सेकंड बस एक सेकंड। मतलब जो कमिंग बजट आने वाला है, सारे बच्चे ये दो कान खोल लेने इसको, क्योंकि सर्दी का टाइम है, बंद हो जाते हैं कई बार, ठीक है ना। अब आधे बच्चे, आप तो फिर भी बैठे हो, कई बच्चे, कई बच्चे तो पीछे ऐसे बैठे हुई, कहाँ सुबह सुबह साढ़े आठ बुला लिया गाबे ने, ज्ञान देगा तो अच्छी बात है, नहीं तो भाग जाऊंगा, मैं नहीं बैठूंगा, क्या हो गया। ऐसा होता है सर। आपको मैंने पहले भी कहा सुबह सुबह आना, सुबह सुबह भाई साहब, मैं आज सुबह मेरी नींद खुल गई चार बजे, इसलिए नहीं खुली कि मेरी क्लास है, इसलिए खुल गई यहां से हवा अंदर जा रही थी। होता है ना सुबह सुबह बहुत होता है भाई साहब, ऐसे रजाई पटक के मैंने पैर से अंदर घुसाई और फिर ऐसे टांग वांग की, फिर मैं सो गया दोबारा से, फिर उठा मैं साढ़े पाँच छह बजे गिरा हूँ। तो सुबह सुबह उठना बड़ी मुश्किल बात है, इस टाइम सर्दी का टाइम है सर। ये तो फिर भी नालायक कंबल के अंदर बैठे हैं, ये क्या है बे, नालायक पप्पी दे रहा है एक बच्चा।
कहता यार इनके अलग ही माहौल चल रहा है। ओए इधर देखो ध्यान से, तो सुनो ध्यान से मैं कहना क्या चाह रहा हूं। तो अब मेरा क्वेश्चन ये था कि जो दिसंबर 24 है क्या उसमें कमिंग बजट आएगा नहीं आएगा? तो पहले कान खोल के सुन लो, बजट 2024 ना दिसंबर, सॉरी ना जून 24 में आएगा ना दिसंबर 24 में आएगा। बट हाँ, जिन्होंने दिसंबर 23 में एग्जाम दिए हैं वो कान खोल के सुन ले, उन्होंने बजट पढ़ा था पिछला, अब बजट आएगा नया। सर फिर हमारे एग्जाम में बजट कौन सा आएगा? बजट 2023 आपके एग्जाम में आएगा, जो पिछले साल बजट आया था। इसको हम बोलते हैं फाइनेंस एक्ट 23, और दिसंबर वालों ने पढ़ा हुआ है फाइनेंस एक्ट 22। तो अगर आप में से कोई बच्चा पहले एग्जाम देके बैठ चुका है, उसको लग रहा है कि मेरे क्लियर नहीं होंगे, या यूट्यूब पे कोई बच्चा है तो वो कान खोल के बस एक बात सुन ले, आपके अब जून में अगर एग्जाम आपको देने हैं तो बजट 23 पढ़ना पड़ेगा, फाइनेंस एक्ट 23। आप सबने फाइनेंस एक्ट 22 पढ़ा होगा, तो 22 और 23 में चेंजेस है, ठीक है जी। उसके बाद फिर और क्या है, छह महीने पहले की नोटिफिकेशन भी आएंगी। छह महीने पहले का मतलब अगर जून 24 में आपके एग्जाम है तो 30 नवंबर 23 तक जितने भी नोटिफिकेशंस आएंगी वो भी हमारे सिलेबस में आएंगी जी। आज डेट क्या है? 7 जनवरी, और मैंने कब तक की अमेंडमेंट बोली है? 30 नवंबर। क्या अभी नवंबर आने वाला है जो जा चुका है? तो सारे बच्चे निश्चिंत होकर बैठ जाएं, जून वाले जितने चेंजेस आने थे वो आ चुके हैं, जितने चेंजेस आने थे वो आ चुके हैं। अब अगर कोई ग्रुप में मैसेज फ्लो कर रहा है, या तो उस ग्रुप से बाहर निकल जाओ या उसको ग्रुप से बाहर निकाल दो, क्योंकि सर सबसे ज्यादा दिमाग खराब कर रखा है व्हाट्सएप ग्रुप ने। सबसे बड़ा फेलियर का रीजन बनता जा रहा है, सबसे बड़ा बच्चे का रिजल्ट ऐसे डाउन होता जा रहा है कि मेरे को समझ नहीं आ रही कि बच्चे अपने करियर से प्यार करते नहीं करते, क्योंकि कोई 10-15 बच्चे तो हैं वो आपस ऐसे लड़, यूट्यूब पे लड़ मर रहे हैं, तेरी, तेरी ऐसे कि तूने मेरे टीचर को बोल कैसे दिया, और नाम ले रहे हैं मुंह से राम का, राम में तो बहुत पेशेंस था, नाम ले रहे राम का, राम जैसी क्वालिटी नहीं, पेशेंस ही नहीं है, लड़ मरते हैं यूट्यूब पे, तेरी मां की तेरी बहन की। उनको समझ नहीं आ रही भाई क्या कर रहे हो तुम, यूट्यूब पे हाथापाई कर रहे हो यार, पढ़ने के लिए आए हो तुम, लड़ने के लिए आए हो? आराम से बैठ के पढ़ो ना। तुम्हारा मेन करियर क्या है? तुम्हें सीएस बनना नहीं बनना, तुम्हारा मेन, तुम इस, इसमें घुसे किस लिए हो? ये पॉलिटिक्स के लिए। जब तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें पैसे पकड़ाए, किस लिए पकड़ाए? कि तुम पॉलिटिक्स में घुस जाना है या तुम्हें सीएस बनना है, तो करो ना उसके लिए काम फिर। इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि इतने सारे यूट्यूब ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप बन चुके हैं, दिमाग खराब हो गया। आधे में तो मेरे को ऐड कर लिया था और बिलीव में मैं डिप्रेशन में चला गया था। मैं सही बता रहा हूं सर, खुदा गवाह यहां बैठ के झूठ नहीं बोलूंगा, दो ग्रुप ने मेरे को डिप्रेशन में ला दिया। उसमें सारे टीचर जुड़े पड़े, उसमें सारे बच्चे जुड़े पड़े, दबा दब मैसेज मैसेज पेल रहे हैं, देखो तो घबराहट होती है। मैं एक दिन मंदिर के, मंदिर के आगे बैठ के मैंने सारे ग्रुप एग्जिट किया, मैं कहा ऐसे की तैसे चलता रहे, मेरा क्या, मैं अपनी जिंदगी जीऊंगा ना भाई।
और बिलीव में वो दिन और आज का दिन जिंदगी आराम से जी रहा हूं, क्योंकि आपके दिमाग में टेंशन नहीं है ना अब। तो ये बहुत बड़ी चीज है, अगर आपको एग्जाम निकालने हैं पहले माइंड का फ्री होना बहुत जरूरी है। अगर माइंड फ्री नहीं होगा, डेली अपडेशन देखते रहोगे, तो मैं आपको बता देता हूं, अगर आपके जून 24 में एग्जाम है तो अलर्ट हो जाओ, आपको कोई अमेंडमेंट नहीं, नहीं पढ़नी, जो हम पढ़ेंगे वो फाइनल है। और ये मैं नहीं कह रहा, इंस्टीट्यूट कह रहा है 30 नवंबर तक की अमेंडमेंट आती है, नवंबर जा चुका है, अब कोई अमेंडमेंट नहीं आनी। अगर किसी ग्रुप में आ रही है उसको ग्रुप से बाहर निकालो या उस ग्रुप से बाहर निकलो, उसको बोल दो भैया हमें चेंजेस जो पढ़ने हैं वो आ चुके हैं, अब कोई नया चेंज हमें नहीं पढ़ना, बस। और अगर आपके दिसंबर 24 में एग्जाम है, फाइनेंस एक्ट तो सेम आएगा, बट 31 मई तक की नोटिफिकेशन आपको पढ़नी पड़ेगी, तो 6 महीने की वो नोटिफिकेशन होंगी, उसमें वो थोड़े बहुत चेंजेस होंगे वो पढ़ने पड़ेंगे, बाकी सब कुछ आपका सेम है, बस ये बात ध्यान दो जी। ये क्लियर हो गया। अब कोई पूछे कि अमेंडमेंट कहां तक की आनी है, क्या बताओगे? अगर, क्योंकि आप में से कोई बच्चा मुझसे क्वेश्चन पक्का पूछेगा 1 फरवरी को, सर सी, सी, सीतारमन जी ने वो चेंज कर दिया, अब आपने क्लास में करवाया था, अब क्या करें? तो मेरा रिप्लाई क्या होगा कि वो चेंज आपके लिए, और अगर किसी ग्रुप में भी चीज चल रही है या तो क्लियर कर दो उसको कि भाई वो चेंज जून 24 और दिसंबर 24 के लिए नहीं है, बस ये बात ध्यान दो जी। क्या बात समझ में आ रही है जी? तो इंस्टीट्यूट हमेशा, चाहे वो सीए वाला हो, चाहे वो सीएस वाला हो, चाहे वो सीएमए वाला हो, एक साल पहले का फाइनेंस एक्ट पूछता है। उसको पता है कि मेरे बच्चे इतनी जल्दी अपडेट नहीं कर सकते, तो एक साल पहले, मतलब अगर 24 में एग्जाम है तो 23 का बजट आएगा, अगर आपके 25 में एग्जाम है तो 24 का बजट आएगा, बस ये बात ध्यान दो जी। क्या बात समझ में आ रही है जी? पक्का पक्का यहां तक क्लियर है? चलो अब सारे बच्चे एक बार फटाफट से पेपर का नाम बोल दो जी। लाइव वाले बच्चे भी कम ऑन, पेपर का नाम क्या है जी? Tax laws and, tax laws and laws का मतलब एक्ट है या सारे, मतलब सारे लॉज हैं? सारे लॉज का मतलब act, rules, regulation, circular, notification, clarification, explanation, जो भी कुछ है वो सब कुछ हमारे सिलेबस में है। प्रैक्टिस का मतलब क्या है कि हर चीज को प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन के थ्रू सोचना है, उसके बेस पे हमें काम करना है, इसलिए प्रैक्टिस वर्ड जोड़ा गया। उसके बाद सिलेबस में कितने टैक्स हैं? दो। कौन कौन से? डायरेक्ट और डायरेक्ट कितने नंबर का है? 60। आईजीडी कितने नंबर का है? और डायरेक्ट में कौन कौन से टैक्स होंगे? इनकम टैक्स, वही कितने नंबर का है? 60। आईजीडी में कितने टैक्स हैं? दो। कौन कौन से? जीएसटी और जीएसटी कितने नंबर का होगा? 35 टू 36। और कस्टम कितने नंबर का है? अब एक बार मेरे को लास्ट टाइम बोल दो, फिर मैं अपने मेन पेपर पे आ रहा हूं। जीएसटी किस किसने सुना हुआ है? बच्चा अगर कैसी बेकार की बात कर दी। अरे एक बार अच्छे से एड्रेस करो, कमॉन। सबने सुना हुआ है। लाइव वाले बच्चे मुझे आंसर देंगे किस किसने सुना हुआ है जी। लाइव वाले बच्चे भी ऑब्वियस बात सबने सुना होगा। अच्छा, आपने कभी बिल में जीएसटी लगा हुआ देखा है? आप मेरे को बताओगे बिल में, अच्छा पहले उससे पहले बताओ जीएसटी की फुल फॉर्म क्या होती है? गुड्स एंड, बात दो आ रही हैं, Gabbar Singh tax. Good night, sweet dream, take care. अच्छा चलती हूँ, दुआओं में याद रखना।
हाँ जी, जीएसटी का मतलब क्या है? गुड्स, अच्छा गुड्स एंड सर्विस टैक्स या services tax? Services tax, services. पहली गलती तुम्हारी ये सुधार लो, तुम्हारे मुंह से पता क्या निकलता है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वो गलत बोल रहे हो, क्योंकि जीएसटी में एक सिंगल सर्विस टैक्सेबल नहीं है, मल्टीपल सर्विस टैक्सेबल है, तो फुल फॉर्म है goods and services tax, not service tax. ये बात क्लियर है? अब एक बात मेरे को बताओ, आपने कौन कौन से जीएसटी सुने हैं? बस मेरे को बताओ कौन कौन से सुने हैं आपने। धीरे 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 धीरे, मेरे, मैं थोड़ा वो, मेरे को ना थोड़ा वो घबराहट होती है, तो आप मेरे को बताओ कौन कौन से सुने आपने। एक तो सुना है आपने सीजीएसटी, चलो, और एसजीएसटी, ओके, आईजीएसटी भी सुना आपने, अच्छा, और, और, और यूटीजीएसटी भी सुना है, और वैट, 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 क्या बात है, वैट, वैट भी सुना है, और, और सर्विस टैक्स भी सुना हुआ है, बहुत बढ़िया, कस्टम, कस्टम भी सुना हुआ है, वेरी गुड। ये ऐसे नालायक बच्चे हैं, मैंने कहा था जीएसटी कौन कौन सुने हैं, वैट, सर्विस टैक्स, अभी थोड़ी देर में और नहीं बोलता ना, इनकम टैक्स बोल देते ये, ये टीडीएस, सेस, सरचार्ज सब तक पहुंच जाते हैं, क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन सुना ही नहीं। क्या यही एग्जाम में प्रॉब्लम हो रही है। एग्जामिनर कह रहा है कि प्राइवेट कंपनी का एडवांटेज बताओ, क्या फायदे है प्राइवेट कंपनी के। बच्चा कह रहा है कंपनी का मतलब ये होता है। वो कह रहा है प्राइवेट कंपनी की फायदे बता, कंपनी दो तरह की होती है। वो कह रहा है प्राइवेट कंपनी के फायदे, फायदे बता, पब्लिक कंपनी होती है, प्राइवेट होती है, पब्लिक का मतलब ये है, प्राइवेट का मतलब ये है। वो कह रहा है फायदे, फायदे बता, वो लिखेगा बिल्कुल लास्ट में, वो पड़ेगा ऊपर वाला, काटा मार देगा, सर लिखा था मैंने नंबर नहीं मिला। अरे भाई तूने ऊपर क्या लिखा था, इतनी नीचे तक तो वो जाएगा ही नहीं, उसको पहले गुस्सा चढ़ा दिया तूने। एक पेपर चेक करने के तीन से पांच मिनट मिलते हैं, एक पेपर चेक करने के पांच मिनट मैक्सिमम। तुम पांच मिनट में क्या दिखाना चाहते हो वो तुम्हारे ऊपर है। तुम कहानियां गढ़ रहे हो अपनी, तुम्हें लग रहा है कि दो पेज भर दूंगा काम मेरा हो जाएगा। ये शीट भरो मार्क्स लो वाले एग्जाम नहीं है, ये प्रोफेशनल एग्जाम है। ये बीकॉम नहीं चलेगी यहाँ पे, बीकॉम में चल जाता है बंडल पे बंडल भर रहे हैं, यहां बंडल वाले फेल हैं। रैंक उन्हीं का आता है जिनकी आज तक पूरी एक शीट नहीं भरी। रैंक वन से पूछो, काफी सारे बच्चों के, मेरे से पढ़े हुए बच्चों के उस प्रोफेशनल के अंदर रैंक वन आए हैं, उनसे पूछना, उनका इंटरव्यू यूट्यूब पर पड़ा हुआ है, क्या पता क्या बोलते हैं, छत्तीस पेज की जो शीट मिलती है, बत्तीस से छत्तीस पेज की, वो भी उन्होंने पूरी नहीं भरी, रैंक वन आया हुआ है, क्योंकि उन्होंने वही लिखा है जो इंस्टीट्यूट मांग रहा है। और बच्चों के क्वेश्चन कैसे आते हैं, सर पांच नंबर में कितने पेज लिखने चाहिए?
मैंने कहा मतलब कितने पेज, मतलब कैसे भाई, अगर आधे पेज का आंसर तो आधा लिख, नहीं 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 आप दो बोल दोगे मैं दो भी लिखाऊंगा, आपको मेरी क्वालिटी नहीं पता। एक बार मैं जब लिखने बैठ जाता हूं फिर मैं लिखता रहता हूं, कुछ भी लिख डालूंगा पांच नंबर में। आप मेरे को शीट बताओ कितनी भरनी है बस, है नालायक आदमी। <laughs> तो ये क्वेश्चन इस लेवल पे नहीं चलने, ईटी लेवल के माइंड से बाहर आना है, ठीक है। जितना उसने बोला उतना लिखना है। अब सारे बच्चों मेरे को बताओ जीएसटी कौन, जीएसटी कौन कौन सुने हैं बताओ, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी और तो ये भाई साहब जीएसटी नहीं है, पहली बात तो ये, ये जीएसटी तो नहीं है। अच्छा बताना, ये जो जीएसटी आपने सुने हैं, मैं एक बार पूछना चाहता हूं वैसे कहां कहां सुने हैं, मतलब आपने जी बच्चे को बहुत ठंड लग रही है, बच्चा क्या नाम है आपका? शौर्य है, ओ my गॉड क्या नाम है शौर्य, बहुत बढ़िया जी शौर्य। आपने कहां सुना ये टैक्स, मतलब बिल में कभी देखा? अरे बिल में कौन कौन से देखे हैं वैसे आपने? दो देखे हैं जी, आप देखे हैं आईजीएसटी वगैरह सुना है बस देखा नहीं है जी। आप कुछ फरमाना चाहेंगे? सीजीएसटी और अरे किसने बिल में आईजीएसटी लगा हुआ देखा है? हैं? एक और किसी ने? दो तीन जी। आपने कहां देखा है? क्या नाम है आपका? सुरभि जी। सुरभि कहां देखा है आपने? ओके क्या बात है, अमेज़न से पार्सल, बिल्कुल, फिर आप बिल्कुल सही कह रहे हो जी। क्या चीज? अच्छा आउट ऑफ स्टेट से क्या मंगाते हैं, उस पे आईजीएसटी लगा हुआ देखा है जी। यहाँ पे कोई बच्चा था जी मशीनरी पे, हाँ अब आ रही है मेन बात। अब सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, सुनो ध्यान से। चार जीएसटी है, सारे बच्चे कान खोल के सुन लें क्योंकि पहली क्लास सबसे इंपॉर्टेंट होती है, बहुत कुछ सीख के जाओगे आज आप। चार जीएसटी है बट आपने कॉम्बिनेशन देखे होंगे तीन। जीएसटी चार है बट आपने कॉम्बिनेशन देखे होंगे तीन। तीन कॉम्बिनेशन कैसे? या तो आपने कॉम्बिनेशन देखा होगा सीजीएसटी प्लस में एसजीएसटी, या आपने कॉम्बिनेशन देखा होगा सीजीएसटी प्लस में यूटीजीएसटी, या आपने सिर्फ देखा होगा आईजीएसटी। ये किसी के साथ नहीं लगता, ये अकेला लगता है। अब पहले सुनो कॉम्बिनेशन आपने कहां कहां देखे हैं, बहुत डिटेल में करेंगे सर, भर दूंगा आपको इनकम टैक्स और जीएसटी से, आपके खून में भी ना निकला तो मुझे बोल देना। अब सुनो, ये सीजीएसटी प्लस में एसजीएसटी ये आपने कब देखा होगा? जब नॉर्मली हम सेम स्टेट से कोई भी डीलिंग करते हैं तो फिर आपको सीजीएसटी प्लस में एसजीएसटी लगा हुआ दिखता है। आप अगर एक स्टेट से सामान सेल परचेस कर रहे हो तो आपको ऐसा ऐसा कुछ बिल में लगा हुआ दिखेगा। अगर आप सेम यूनियन टेरिटरी से, आपको पता है इंडिया में यूटी भी है, कितनी यूटी है इंडिया में? आठ यूटी हैं। पहले सुनो, कोई दस बोल रहा है, कोई नौ बोल रहा है, ना लायक।
पता है ना, पहले तो तुम रहते कहाँ हो? दिल्ली में। वेरी गुड। अच्छा दिल्ली तो ऐसे करें, दिल्ली एक अलग कंट्री है। अरे तुम्हें लगता तो होगा वैसे दिल्ली एक अलग कंट्री है। अभी तो लक्ष्मी नगर बहुत शांत है, क्योंकि इसमें शाम को निकलना, तुम्हें शाम को ना अलग देश लगेगा ये। सही बता रहा हूँ सर, आपको पता है दिल्ली की पॉपुलेशन कितनी है? कितनी है दिल्ली की पॉपुलेशन? कुछ अंदाजा? तीन साढ़े तीन करोड़ तो बहुत ज्यादा हो गया नालायक। दो करोड़ है, दो करोड़ अप्रोक्सीमेट है। एक कंट्री है भूटान, सुना आपने भूटान का? उसकी पॉपुलेशन कितनी है? पांच लाख। दिल्ली कितने भूटान निकाल देगा। इसलिए लोगों को दिल्ली एक कंट्री लगता है। मेट्रो में कभी जाओ आप, कभी अगर मेट्रो में चले गए दिल्ली में, भाई साहब आपको अगर लक्ष्मी नगर में एग्जिट लेनी है, जोर वोर नहीं लगाना, बस खड़े होना आराम से, ऐसे खड़े रहो, आपको धक्का मार के ऐसे कर देंगे, आप बाहर आ जाओगे, आपको जोर लगाना ही नहीं है। लक्ष्मी नगर, कश्मीरी गेट, राजीव चौक, ये तीन चार स्टेशन ऐसे हैं जहां आपको जोर नहीं लगाना, हेडफोन लगा के खड़े हो जाओ बस। और अगर चढ़ना भी है बस आगे खड़े हो, धक्का मारेंगे आप अंदर घुस जाओगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ऐसा होता है सर। और यहां तो दो दो मिनट की वेट नहीं करते मेट्रो की। मेट्रो का वो उधर उधर से आ रहा है, अभी उधर से आ रहा है, उधर मेट्रो गेट बंद हो रहा है, ऐसे बीच में घुस जाएंगे, अब होके दिखा बंद तू, अब नहीं हो सकता तू बंद। और भाई साहब फिर धक्के से उसको अंदर घुसाएंगे, तब जाके मेट्रो को गेट बंद होगा, दो मिनट की वेटिंग भी नहीं करते। तो दिल्ली एक्चुअल में, अच्छा दिल्ली वैसे है क्या, स्टेट है या यूटी है? यूटी है। बट दिल्ली के बिलों में क्या लगता है? आपने कभी दिल्ली के दिल्ली में बिल देख खाना पीना खाया कभी दिल्ली में? बिल में क्या लगा होता है? सीजीएसटी प्लस में एसजीएसटी लगा होता है, यूटीजीएसटी नहीं लगा होता। अब कमाल की बात है, दिल्ली यूटी है फिर भी सीजीएसटी एसजीएसटी क्यों लगा? उसका भी रीजन है। आपने कभी ऑब्जर्व नहीं किया ना आज तक। सामान लिया, अंदर चला गया, बिल में क्या लगा वो देखा नहीं, दिल्ली यूटी लगा रहे हैं वो एसजीएसटी, और ऐसे आठ यूटी है आपकी। तो यूटी में जब भी सामान होगा तो सीजीएसटी प्लस यूटीजीएसटी। अब दिल्ली में एसजीएसटी क्यों, उसका भी लॉजिक है। और अगर दूसरी स्टेट में सामान बेचोगे तो आईजीएसटी की बात होगी। अब एक नॉर्मल बता दो मेरे को, नॉर्मल बताओ, सेम स्टेट में सामान बिक रहा है तो क्या लगेगा? सीजीएसटी प्लस में। सेम यूटी में सामान मिल रहा है तो सीजीएसटी प्लस में, और अगर दूसरी स्टेट में सामान हो रहा है तो आईजीएसटी, या दूसरी यूटी में सामान बिक रहा है तो आईजीएसटी। ये बात ध्यान देना, अगर जहां भी दूसरे की बात होगी ना वहां पे आईजीएसटी की बात होगी। सेम स्टेट में सीजीएसटी एसजीएसटी, सेम यूटी में सीजीएसटी प्लस में यूटीजीएसटी। ये बात क्लियर हो रही है जी? अब यहाँ पे दिल्ली में आपका यूटीजीएसटी क्यों नहीं है, एसजीएसटी क्यों है, उसको हम आगे रख के क्लियर करेंगे। और तीन यूटी ऐसी हैं जिनको हम स्टेट मानते हैं, दिल्ली, पौंडीचेरी और जेएनके।
दिल्ली, पौंडीचेरी और जेएनके, इनको हम स्टेट मानते हैं। इनको स्टेट क्यों मानते हैं उसका भी लॉजिक है। तो बस अभी इतना समझो कि दिल्ली को जीएसटी में स्टेट माना जाता है, इसलिए यहाँ पे एसजीएसटी एप्लीकेबल होता है, इसलिए यूटी जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होता जी। क्या बिल्कुल बेसिक क्लियर है? पक्का पक्का? चलो अब मैं आ रहा हूँ जी अपने मेन पॉइंट के ऊपर। अब एक बार यहाँ पे देखो जी, ये लो। अब यहाँ से हमें स्टार्ट करना है। सबसे पहला, अब मेरे को एक बार लास्ट टाइम बोल दो, फिर मैं अपने मेन पॉइंट पर आ रहा हूँ। लाइव वाले बच्चे भी, हेलो भाई साहब आंसर दोगे आप मुझे भी। टैक्स सिलेबस नाम क्या है पेपर का? टैक्स लॉज एंड कितने टैक्स हैं? डायरेक्ट और डायरेक्ट में कौन सा है और इनडायरेक्ट में कौन सा है? जीएसटी और अच्छा, डायरेक्ट के पीछे वर्ड क्या लिखा हुआ है? टैक्स। इनडायरेक्ट के पीछे वर्ड क्या लिखा हुआ है? इनकम के पीछे वर्ड क्या है? जीएस के पीछे वर्ड क्या है? टैक्स। और कस्टम के पीछे टैक्स वर्ड नहीं है क्योंकि कस्टम एक ड्यूटी है। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन यहां पर यह भी आता है कि सर टैक्स और ड्यूटी में क्या फर्क है, कस्टम को ड्यूटी क्यों कहते हैं और इनकम टैक्स और जीएसटी को टैक्स क्यों कहते हैं? बट उस पर आने से पहले, वो तो बहुत दूर की बात है, पहले ये बताओ टैक्स का मतलब क्या होता है? बताओ जी क्या है टैक्स? क्या टैक्स का मतलब क्या समझते हो आप? थोड़ा बहुत मैं कह रहा हूं आपको पता नहीं है, बिल्कुल कोरा कागज है, उस पर मुझे लिखना है और अगर पहले भरा हुआ है तो मुझे मिटाना है वो। तो जो भी आपके मन में पहले से है या जो भी आप सोच रहे हो यहां बैठ के, खुल के बताओ, तब जाके मजा आएगा गेम खेलने का। जी बताओ टैक्स का मतलब क्या है, हैंड रेज करके। जी क्या नाम है आपका? अतुल जी। अतुल, टैक्स का मतलब क्या है? जो भी हम एडिशनल चार्जेस पे करते हैं वो एक टैक्स होता है। ओके, और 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 कोई बच्चा जी? जी, obligation to pay out of over income, government के लिए रिवेन्यू है। राहुल कह रहे हैं गवर्नमेंट के लिए रिवेन्यू है टैक्स। ओके चलो और बैठो बैठो बैठो, और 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 कोई विचार आपके? जी शौर्य है, क्या कहना चाहते हैं आप इस बारे में? सर मुझे तो ठंड लग रही है। एडिशनल चार्जेस को हम टैक्स कहते हैं। चलो कोई बात नहीं, मतलब दिल से कुछ निकलना चाहिए। जी आप बताओगे कुछ? क्या नाम है वैसे आपका? उमा कुशा जी, आप कुछ बताना चाहोगे? कुछ भी जो मन में आ रहा है कि सर मेरे अकॉर्डिंग टैक्स का मतलब ये है, बस काम खत्म, गलत सही छोड़ दो, ये सब नालायक है। आप सुनो इस क्लास के अंदर मैं और आप हैं, बस बस ऐसे बोला करो। हाँ जी जी, मतलब इनकम पे जो हम फिक्स अमाउंट पे करते हैं उसको हम एक टैक्स कहते हैं। चलो वो तो इनकम टैक्स हो गया, उसको हम इनकम टैक्स बोलेंगे ना फिर तो। मैंने क्या बोला, टैक्स का मतलब क्या है? जी बैठो।
देखो फिर आप मेरा क्वेश्चन नहीं समझ पा रहे। आपने बोला कंट्री के रिसोर्सेज को यूज करते हैं, वहां से इनकम कमाते हैं, उस पर जो टैक्स पे करते हैं वो तो इनकम टैक्स हो गया। ओके ठीक है, चलो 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 ठीक है, मैं एक बार लाइव में पढ़ लूं जी। लाइव में बच्चा कह रहा है गवर्नमेंट वे कलेक्शन मनी। अच्छा सुनो ध्यान से, बहुत ध्यान सुनना। प्रॉब्लम क्या है, टैक्स खत्म हो जाता है, बच्चा सीएस बन जाता है, उसको टैक्स का मतलब नहीं पता। काफी सारे बच्चे सामने आंसर दे रहे हैं सर ये गवर्नमेंट का रिवेन्यू का सोर्स है, ये हम गवर्नमेंट को पे करते हैं। मेरा क्वेश्चन सुनो क्या है, मैंने ये नहीं पूछा आप किसको पे करते हो, मैंने ये नहीं पूछा कि गवर्नमेंट किस लिए तुमसे टैक्स ले रही है, मैंने ये पूछा टैक्स है क्या, what is the meaning of tax भाई साहब। मैं ये तो कह ही नहीं रहा कि वो पब्लिक वेलफेयर में यूज कर रही है, वो तो उसका, वो तो उसका ऑब्जेक्टिव हो गया ना कि गवर्नमेंट टैक्स क्यों ले रही है। मैंने ऑब्जेक्टिव नहीं पूछा, ऑब्जेक्टिव टू कलेक्ट टैक्स मैंने नहीं पूछा, मैंने पूछा मीनिंग ऑफ टैक्स। जी अगर हम एक राइट एंजॉय कर रहे हैं तो उसके लिए हमारी ड्यूटी बनती है कि जो हम पे करें। चलो बैठो, अब सुनो ध्यान से, मैं तुम्हें बता रहा हूं, बहुत ध्यान सुनना। देखो बातें छोटी छोटी हैं, नहीं बच्चे को पता लगती और बच्चा यहीं से गलती, उसकी पहली गलती ही टैक्स की डेफिनेशन से होनी स्टार्ट हो जाती है। सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, पहले मेरे को एक आंसर दो, टैक्स क्या है उससे पहले ये बताओ कि टैक्स देना कंपलसरी है या ऑप्शनल है। जो बच्चे कह रहे हैं सर टैक्स देना कंपलसरी है, प्लीज हैंड रेस, अच्छे से एक बार हैंड रेस करो। जो कह रहे हैं टैक्स देना कंपलसरी है, ओके। और जो ये कह रहे हैं ऑप्शनल है सर, ऑप्शनल वाला कोई बच्चा, एक, दो। अरे जो ये कह रहे हैं ऑप्शनल है, मेरा आपसे क्वेश्चन है, मेरा मन करेगा मैं टैक्स दूंगा, मेरा मन करेगा मैं नहीं दूंगा, माई लाइफ माई रूल। मतलब मैं ऐसा कहना चाह रहा हूं, मैं चाहे पचास करोड़ रुपए कमाऊं चाहे दस करोड़ कमाऊं, गवर्नमेंट बोलेगी टैक्स नहीं दूंगा, मेरी मर्जी, मैंने कमाए दस करोड़ रुपए, ऐसा होगा ना? ना किसी अमाउंट तक तो बात एक अलग है, वो तो आपने बोल दिया कि सर जैसे ढाई लाख तक पे नहीं करना। मैंने एक नॉर्मल बोला कि टैक्स देना कंपलसरी होगा या नहीं होगा, बिल्कुल tax is a compulsory payment. अब सुनो ध्यान से, आप सबने लाइव वाले बच्चे भी सारे कह रहे हैं कंपलसरी है। मेरा दूसरा क्वेश्चन क्या है, आपने बोला टैक्स एक कंपलसरी पेमेंट है, अगली लाइन सुनना, उसको आप अप्रिशिएट करोगे। अब टैक्स एक कंपलसरी पेमेंट है, बट क्या हर कंपलसरी पेमेंट एक टैक्स है? मैंने बहुत बड़ी लाइन बोल दी है, tax is a compulsory payment, ये बिल्कुल सही लाइन है, बट एवरी कंपलसरी पेमेंट जो भी हम पे कर रहे हैं क्या वो एक टैक्स है? तो फिर कौन सी कंपलसरी पेमेंट एक टैक्स है?
अब सुनो टैक्स का मीनिंग। गवर्नमेंट ये बात कहती है कि टैक्स का मतलब क्या है कि कोई भी कंपलसरी पेमेंट जो तुम गवर्नमेंट को पे करोगे किसी एक्ट के बेस पर और किसी लॉ के बेस पर, वो एक टैक्स बन जाती है। Tax is a charge, tax is a fees, और ऐसी कंपलसरी फीस, ऐसा कंपलसरी चार्ज जो तुम्हें पे करना ही पड़ेगा, बट वो पे कर रहे हो किसी एक्ट के बेस पर। सबसे बड़ा वर्ड मैंने बोला है, किसी एक्ट के बेस पर पे की गई कंपलसरी पेमेंट, उसको ही टैक्स बोलेंगे। सर ये बेकार की बातें हैं, पब्लिक में यूज कर रहे हैं, भाई साहब उसको यूसेज है, उसका मीनिंग टैक्स का नहीं है। यूज कहां पर करते हैं वो बात की बात है, पहले टैक्स समझे तो टैक्स है क्या। तो कोई भी कंपलसरी पेमेंट जो हम गवर्नमेंट को पे करेंगे किसी एक्ट के बेस पर, वो एक टैक्स है। सारे बच्चे मुझे आंसर देना। आपने सुना बॉम्बे में हफ्ता वसूली की जाती है? किस किस सुना है बॉम्बे में हफ्ता वसूली की जाती है? अब जो ये हफ्ता वसूली की जा रही है, क्या ये कंपलसरी पेमेंट करना कंपलसरी है या नहीं है? कंपलसरी है, पेमेंट करना कंपलसरी है। अगर आप हफ्ता, अगर आप नहीं दोगे हफ्ता, आप वहां से निकल लोगे। आपको मैं एग्जांपल दूसरा देता हूं। दिल्ली में इस टाइम कौन कौन रह रहा है? अभिषेक, आप दिल्ली में नहीं रह रहे? हाँ तो फिर बताओ ना नालायक। अभिषेक देख रहा है कौन कौन दिल्ली में रह रहा है। अरे आप, मैंने सबसे पूछा जो क्लास के अंदर बैठे हैं, हाँ जी, कौन कौन दिल्ली में रह रहे हैं जी, एक बार हैंड रेज करना। सारे दिल्ली में रह रहे हैं। अब सब आंसर देंगे मुझे। आपने सुना कभी आपके एरिया में मार्केट लगती है? मंगल बाजार, बुध बाजार, वीर बाजार, शुक्र बाजार, शनि बाजार, किस किसने सुना एक बार हैंड रेज करना? ओ क्या बात है। अच्छा, जब वहां की मार्केट लगती है, आप मुझे बताओगे, देखो आपसे निकलवाऊंगा, तो उस दिन दुकानें वहां पे कम होती हैं या बहुत ज्यादा होती हैं? नहीं, कम होती हैं, खाली पूरी मार्केट खाली हो जाती है या भर जाती है। भाई साहब पैर रखने की जगह नहीं होती, मतलब जन, जनता ऐसे बाहर निकलती है, हमें लगता है ये जनता यहां रहती थी। ऐसा होता नहीं कहीं होता, हमें तो ऐसे कभी दिखी नहीं। अब सुनो ध्यान से, एक फड़ी वाला मतलब रेडी वाला रेडी लगा रहा है, रेडियां लगी पड़ी हैं, दुकानें लगी पड़ी हैं, चल रही है, सौ रुपए, सौ रुपए, सौ रुपए सेल, सौ रुपए सेल, सौ रुपए का लोअर लूट लो, सौ रुपए का लोअर लूट लो, सौ रुपए का लोअर लूट, ऐसे होता है ना, यही तो होता है। और फिर कई लोग तो भाई साहब बेंच पे खड़े होकर टी शर्ट ऐसे, टी शर्ट सौ रुपए हो गई, सौ रुपए टी शर्ट हो गई, सौ रुपए टी शर्ट हो गई, ऐसे होते हैं सर। और एक बार तो मैंने बाजार के अंदर देखा, एक लड़का साड़ी ऊपर करके दिखा रहा है, ये देखो साड़ी सौ रुपए की, पांच सौ रुपए की साड़ी। मैंने कहा भाई साहब ठीक है, पांच सौ रुपए की साड़ी तो साड़ी बांध के भी दिखाएगा, चल के भी दिखाएगा क्या? हेलो पूजा बोल रही हूँ। <laughs> तो ठीक है भाई, सामान बेचना है, बट ये थोड़ा कि तो अपना भाई मोड ही चेंज कर देगा। मैं देखो लड़कियों के अंदर एक खास बात है, लड़कियों के अंदर मैंने एक चीज देखी है, जैसे मेरी डॉटर है अभी, चलो वो तो पंद्रह महीने की है, मेरी वाइफ तीस बत्तीस साल की हो चुकी है, मेरे को कई बार कहती है मैं जा रहा हूं। ऐसे लड़कियां बोलती हैं ना, मुझे भी कई बार लगता है मैं भी बोल दूं मैं जा रही हूं, बट बोल नहीं पाता मैं, पता नहीं अंदर मेरे को क्या चीज रोक लेती है। मैं कहता हूं जब वो नहीं रुकती तो मैं क्यों रुकूं। कई बार मेरा मन करता है कि पापा को बोलूं, पापा मैं सो रही हूं अभी, आप मुझे क्यों उठा रही हो ना। फील नहीं होता ऐसा कई बार? आपको फील होता है ऐसा नहीं होता? आपने कभी बोला ऐसे मैं जा रही हूं? कोई बोल के देखना अच्छा लगेगा आपको। अच्छा, आप में से किस किस लड़कियों ने वैसा ऐसा बोला है कि मैं जा रहा हूं? ऐसा नॉर्मली होता है, देखो शर्माने की बात नहीं, ऐसा होता है नहीं होता? होता है। बचपन में तो ऐसा आपने बहुत बार बोला होगा, पापा मैं जा रहा हूं, ठीक है। हम नहीं बोल पाते, पता नहीं हमारे अंदर क्या कमी है। तो अब सुनो ध्यान से, उस दिन बहुत बड़ी बड़ी मार्केट लगती है, जिन्होंने वहां दुकानें लगाई हैं, क्या वहां दुकानें फ्री में लगाई हैं या लगाने के पैसे दिए होंगे? क्या वो पेमेंट कंपलसरी है या ऑप्शनल है? कंपलसरी। अगर नहीं देंगे तो क्या होगा? दुकान लगानी नहीं देंगे। अब सोच के बोलना, क्या वो एक पेमेंट कंपलसरी है, बट क्या वो एक टैक्स है? No, every compulsory payment is not a tax. मैंने क्या बोला, वही कंपलसरी पेमेंट एक टैक्स है जो तुम गवर्नमेंट को पे कर रहे हो एंड किसी एक्ट के बेस पर पे कर रहे हो। अब मेरे आंसर है इनकम टैक्स। आवाज मार देना, इनकम टैक्स आप किसको पे करते हो और क्यों पे करते हो? क्योंकि वो इनकम टैक्स एक्ट में लिखा हुआ है। जीएसटी किसको पे करते हो, क्यों पे करते हो? क्योंकि वो एक्ट में लिखा हुआ है। कस्टम ड्यूटी किसको पे करते हो? क्योंकि वो कस्टम एक्ट में लिखा हुआ है। तो पहली बात तो ये समझो, टैक्स का मतलब क्या है? टैक्स एक कंपलसरी चार्ज है जो हम गवर्नमेंट को पे कर रहे हैं किसी एक्ट के बेस पर, वही कंपलसरी चार्ज एक टैक्स बन जाता है। टैक्स एक बहुत वाइड टर्म है। Income tax, income tax is a type of tax, GST is a type of tax. बात समझ में आ रही है जी? अब यहाँ पे एक बार चेक करो, देखो जी, तो सबसे पहला मीनिंग यहाँ पे देखो जी, मीनिंग ऑफ टैक्स, इसको भी हम लिखेंगे भी, ठीक है जी। एक बार पहले पढ़ो क्या लिखा है, a tax is a optional या मैंडेटरी? बोलो क्या लिखा है, a tax is a mandatory fee और financial charge levied by government under an act. सबसे मेन वर्ड है अंडर एन एक्ट, ये मत भूल जाना जिंदगी में। मैं कह रहा हूं बाकी लाइन याद रहे ना रहे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। जो किसी एक्ट के अंडर पे की जा रही है कंपलसरी पेमेंट, वो एक टैक्स है बस, ठीक है जी। अब आगे देखना, अब सुनो ध्यान से, अब क्या होता है, किस पे लग रहा है ये? इंडिविजुअल और एन ऑर्गेनाइजेशन, मतलब कंपनी एटसेट्रा पर भी लगेगा, टू कलेक्ट रेवेन्यू। अब ध्यान से, फोर, ये इसका रीजन है। और एक्चुअल में कई लोग क्या है, टैक्स की डेफिनेशन पता क्या देते हैं? टैक्स की डेफिनेशन ही वो देते हैं। तो भाई ये रीजन बता रहे हो, मीनिंग नहीं बता रहे। ये ऑब्जेक्टिव है टैक्स का कि टैक्स क्यों लिया जा रहा है। अब पढ़ो आगे क्या लिखा है, फॉर किस लिए लिया जा रहा है? For public work providing the best facility and infrastructure, the collected fund is then used to fund different public expenditure program. अब एक बात मेरे को सोच के बताओ जी, सोच के बताना, और बड़े बड़े हाईवेज बन गए नहीं बन गए?
हाईवेज बन रहे हैं, जगह जहां जाओ हाईवे बन रहे हैं, road, highways, bridge, metro, station, कहां का देख लो, एयरपोर्ट, ये सब पैसा किसका है? टैक्स का। और गवर्नमेंट तुमसे पैसा लेकर तुम्हें वापस कर रही है, बट उसका मोड अलग हो गया। अब सोच के बोलना, बच्चा कह रहा टैक्स देने का मन नहीं करता, मत दो, जो डेवलपमेंट हो रही है वो रुक जाएगी सारी। आप खुद सोचना, आर इंडिया में कोई टैक्स देना ही नहीं चाहता, बट सब चाहते हैं रोड बहुत बढ़िया हो, हाईवेज बढ़िया हो, एयरपोर्ट बढ़िया हो। भाई कैसे होंगे जब तक गवर्नमेंट के पास रिवेन्यू ही नहीं आएगा, क्योंकि गवर्नमेंट का मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू ही क्या है? वो टैक्स है, और गवर्नमेंट तुमसे लेना चाहती है। और एक बात बताऊं, जीएसटी का कलेक्शन कितना आया अभी पता किसी को? एक लाख बोलो छियालीस हजार करोड़। एक बार दो, एक मिनट, कितना कितना बोला? एक लाख छियालीस। और गवर्नमेंट का टारगेट पता कितना है? दो लाख करोड़ रुपए का। दो लाख करोड़ रुपए। पहले तो दो लाख लिखने आने चाहिए, फिर करोड़ रुपए लिखने आने चाहिए। इतना गवर्नमेंट का टारगेट है जीएसटी कलेक्ट करने का। और आज तभी इतनी बड़ी बड़ी राम मंदिर देख लो, राम मंदिर हो गया, जगह जगह भाई साहब डेवलपमेंट चल रही है, पैसे करोड़ों अरबों रुपए लग रहे हैं। ये सारा पैसा नो डाउट हमारे पब्लिक के टैक्स का ही है। और अगर ये टैक्स नहीं आएगा तो गवर्नमेंट एक काम भी नहीं करेगी जी। ठीक है जी। तो आज जितना भी देश का इंफ्रा है, जो डेवलपमेंट है, इसलिए गवर्नमेंट तुमसे टैक्स कलेक्ट कर रही है, ये गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव है। ठीक है, अब लास्ट टाइम बोल दो, मीनिंग बताओ क्या है टैक्स, क्या है? फी और फाइनेंशियल चार्ज। पहले बताओ टैक्स क्या है? फी और जो देना क्या है? मैंडेटरी। ऐसे या किसी एक्ट के अंडर, तो वो चार्ज क्या बन जाता है? एक टैक्स। बस ये बताओ, आज के बाद ये मत बोल देना मेरे सामने कि इनकम को इनकम पर देने वाला टैक्स टैक्स होता है। वो इनकम पर देने वाला क्या होता है? गुड्स पर देने वाला क्या होता है? सर्विस पर देने वाला क्या होता है? इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर देने वाला क्या होता है? तो वो उनकी डेफिनेशन है, वो टैक्स की डेफिनेशन नहीं है। टैक्स एक फीस है, एक चार्ज है जो हमें पे करना कंपलसरी है और किसी एक्ट के अंदर कंपलसरी है, वो एक टैक्स बन जाता है। बस ये पर ध्यान दीजिए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है जी? पक्का पक्का? तो ये आपका टैक्स का डेफिनेशन निकल के आ रही है। अब बताओ टैक्स के टाइप्स कितने हैं जी? बोलो फटाफट सारे बच्चे बोलो कौन से हैं? डायरेक्ट और, अब मेरे को बताओ डायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या है, फिर इस, इसकी हम नोटिंग करेंगे थोड़ी सी जी। डायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या है जी? जो हम खुद से पे करते हैं वो डायरेक्ट टैक्स है, वो इंडिविजुअल और कॉर्पोरेट सेक्टर पे लगता है। लाइव वाले बच्चे आई लव यू, बच्चा कह रहा है आई लव यू थ्री। आप भी रिप्लाई करो मेरे बच्चे, एक बार थोड़ी सी स्माइल पास कर दो, आप भी एक बार स्माइल पास कर दो। आपके, आपको पता है आप हंसते हुए अच्छे लगते हो, सिर्फ फोटो खिंचवाते हो मत हंसा करो। जैसी फोटो कोई देखता है ना, जैसे कैमरा हटाया, मतलब कितनी फेक स्माइल हम हंस रहे हैं यार, हमारे चेहरे ही मुरझा गए हैं, मेरे को लग रहा है। आपको फील नहीं होता? ऐसा होता नहीं होता? तो कम ऑन, थोड़ा सा चेहरे पे ना हल्की सी स्माइल रखा करो, दूसरे को देख के बहुत पॉजिटिविटी मिलती है। मैं तुम्हारे पास आ रहा हूं अपनी प्रॉब्लम लेके, जैसे आ रहा हूं मैं इससे प्रॉब्लम पूछूंगा, ये पहले ही मैं कहा नहीं आ रहा क्योंकि मेरे को लग रहा है तू ही मुझे कुछ सुनाएगा अभी। थोड़ा सा कम स्माइल पास करो, आपके पास आपका ना ओरा इतना पॉजिटिव हो कि आपके पास लोग बैठने को तरसें। वो है जिंदगी तो। नहीं यार बात नहीं करनी इस इंसान से, इसके पास खड़े होना है बस, ये ओरा होना चाहिए। पता नहीं इस इंसान में क्या वाइब है, पता नहीं क्या होता ना कहीं वो हिप्नो, क्या कहते हैं हिप्नोनाइज, मतलब ये वाइब आपके अंदर होनी चाहिए। बट वो कब होगी? अगर आप अंदर से ऑनेस्ट रहोगे और अंदर से पॉजिटिव रहोगे। थोड़ा सा दिन में ना वैसे ही स्माइल पास कर दिया करो, बिना किसी बात के। शीशे में खड़े होके खुद ही से हंस लिया करो। बच्चों कहते हैं शीशे में खड़े होते शर्म आती है, हमें खुद ही लगता है ये क्या है, हम पेट बाहर निकला हुआ है ना हमारा, ठीक है। तो वैसे थोड़ा बहुत हंस दिया करो, ठीक है, अच्छा लगता है। देखो स्माइल, चेहरे पे स्माइल बहुत बढ़िया होती है। अब मुझे फटाफट से बताओ जी, अरे मेरे अंदर ये, मेरे अंदर ना बड़ी गलत बात है, मैं हंसता रहता हूँ। ऐसा क्या किसी की डेथ हो गई, मेरे पाप, मुझे अभी तक याद है मेरे पापा ने मुझे भगाया वहां से। अच्छा मेरे थोड़ा मेरे अब क्या होता है कि बचपन की आदत होती है, मैं ऐसे नॉर्मल, उधर मरा पड़ा इंसान, मैं ऐसे, वो अगर कौन आ गया नाला यहाँ से निकाल। हंसना चाहिए बट थोड़ा सा ये नहीं कि चेहरे पे स्माइल ही रहे। अच्छा अच्छा मर गया, आ सत्य है ये तो। <laughs> वो कह रहा भाग यहाँ से, सत्य है तो हमें भी पता सत्य है, ठीक है, बट ये नहीं काम चलेगा हंस सके तो वैसे सही है। चलो अब मैं एक बार फटाफट से बताऊँ जी। हाँ जी, मैं पूछा था डायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या है जी, एक एक करके जी। जिसकी ऑब्लिगेशन होती है पे करने की, अगर वही पे करे जी। पर्टिकुलर नहीं, डायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या होता है? इनकम टैक्स नहीं, इनकम टैक्स तो टाइप है डायरेक्ट टैक्स की, जो हम डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करते हैं जी, जिस पे बर्डन है वही पे करे। चलो अच्छा, ये ना बहुत डेफिनेशन मेरे सामने आती है, और जबकि इसमें से कई बच्चे मेरे से पढ़े हुए हैं पहले, हाँ कुछ बच्चों को याद है बस। मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूं, सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, जिनकी पहली क्लास है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट जिन्होंने मेरी यूट्यूब पे कभी ना कभी क्लास अगर देखी है, अगर वो भी वो सेम आंसर दे रहे हैं, मुझे चुभता है। 90% बच्चा की डेफिनेशन याद करके बैठा है कि ऐसा टैक्स जो हम डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करते हैं वो एक डायरेक्ट टैक्स है। ये डेफिनेशन हर जगह है।
अब बोलेंगे डायरेक्ट टैक्स क्या है, जैसे बच्चे ने बोला सर जिस पे बर्डन है अगर वही पे करे, जो हम डायरेक्टली पे करें, जो हम डायरेक्टली गवर्नमेंट को दे रहे हैं सर, जो हम ही पे करेंगे, ये डेफिनेशन वो चलती है। एक्चुअल में डायरेक्ट टैक्स की डेफिनेशन ये है ही नहीं सर, पेमेंट का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। डायरेक्ट टैक्स मींस क्या, सुनो ध्यान से, बहुत मैं आपको बता रहा हूं, ये छोटी छोटी बातें हैं, आपको लग रहा है सर क्या टाइम वेस्ट कर रहे हो, कैलकुलेशन कराओ, वो तो मैं अभी दो मिनट में स्टार्ट करवा दूंगा। अगर बेसिक क्लियर नहीं होगा, मैंने फिर बोला ना कि फिर क्या होगा कि भाई तूने पढ़ा क्या है। सुनो ध्यान से, डायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या है, ऐसा कोई भी टैक्स जिस पर्सन पे लेवी हुआ, मैंने क्या बोला, जिस पर्सन पे, जिस पर्सन पे लेवी हुआ, अगर बर्डन भी सेम पर्सन पर आएगा, दैट इज डायरेक्ट टैक्स। मैंने पेमेंट वर्ड यूज नहीं किया, मैंने क्या बोला, लेवी एंड बर्डन अगर सेम पर्सन पर है तो वो डायरेक्ट टैक्स है। हाँ, जो आप बोल रहे हो कि डायरेक्टली पे करते हैं, इनकम टैक्स या जो भी है जनरली वो हम डायरेक्टली पे करते हैं, बट हर केस में ऐसा नहीं होता। मैं तुम्हें प्रूफ करता हूं अभी। तो सारे बच्चे पहले एक बार डेफिनेशन बोलो, डेफिनेशन मतलब क्या है, डायरेक्ट टैक्स मींस क्या बताओ, लेवी एंड बर्डन। दोबारा बोलो, लेवी एंड, लंबा लेके जाओ, लेवी एंड। बच्चा कह रहा है भैंस आ गई जैसे, ओ घर के बाहर ऐसे निकल रही होती है ना कई बार, कई बार होता है घर के अंदर ओ, तो वो एंड he बोल रही होती है। कभी आप ध्यान से देखना उसकी एंड की धुन होती है, मैंने वहीं से उठाई है। अब दोबारा से बोलो जी, लेवी एंड बर्डन अगर सेम पर्सन पर है तो वो एक डायरेक्ट टैक्स है। अब सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, सारे बच्चे आंसर दो जी, सारे बच्चे आंसर दो। हेलो भाई साहब इधर सुनो ध्यान से। अब मेरा क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है, जैसे मान लो इनकम टैक्स की बात करते हैं, इनकम टैक्स आप में से कोई बच्चे का एग्जाम्पल ले लेते हैं, किसका एग्जाम्पल लें, किसका एग्जाम्पल लें, एग्जाम्पल लेते हैं इस बच्चे का जी, आपसे पीछे, क्या नाम है आपका? राकेश। राकेश, मेरा आपसे क्वेश्चन है, आप सीएस बन के क्या करना चाहते हो? मर्चेंट बैंकर बनना चाहते हो, बहुत बढ़िया। अच्छा, मर्चेंट बैंकर मतलब बन के आप अपना पैसे वैसे कमाओगे नहीं कमाओगे? बच्चा कह रहा है इसलिए सीएस कर रहा हूं और क्या। चलो आप पैसे वैसे कमाओगे। अब सोच के बताना, जब आप पैसे कमाओगे तो आपने इनकम कमाई, इनकम आपने कमाई, तो गवर्नमेंट उस इनकम पर क्या लगाएगी? टैक्स लगाएगी। तो आ, ये जो आप टैक्स दोगे तो क्या ये पहली बात इसका बर्डन किसी दूसरे की जेब पर आएगा या आपकी जेब पर आएगा?
बोलते रहो कुछ ना कुछ, आपकी जेब पर किसी दूसरे की जेब पर, मेरी जेब पर। आपने अगर मान लो 10 लाख रुपए कमाए, इसमें से 1 लाख रुपए का टैक्स बना, क्या कोई दूसरे की जेब पे बर्डन आएगा या आप पे करोगे? तो मतलब आपके पास कितने बच गए, 9 लाख रुपए, आपने 1 लाख पे कर दिया। तो बच्चा कह रहा हम भी तो वही बात कह रहे हैं कि हम ही तो पे कर रहे हैं, तो वही तो हमने बोला डायरेक्टली पे कर रहे हैं, तो एक डायरेक्ट टैक्स है। अब सुनो ध्यान से, पहली बात तो लेवी किस पर हुआ, राकेश। बर्डन भी किसकी जेब पर आ रहा है, तो ये एक डायरेक्ट है। वो बात अलग है कि पेमेंट भी यहां पर राकेश ही कर रहा है, पेमेंट भी यहां पर कौन कर रहा है, राकेश। ये बात समझ में? बट अब सुनो ध्यान से, हर केस में राकेश पे नहीं कर सकता। अब मैं राकेश का एग्जांपल नहीं लूंगा, एक मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स ने इनकम कमाई, बहुत ध्यान सुना मेरी बात को, मिस्टर एक्स ने इनकम कमाई, इनकम कमाई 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 कमाई, पूरे साल इनकम कमाई, एक्स मर गया। क्या किसी के साथ ऐसा हो सकता है? हो सकता नहीं हो सकता। अब अगर मान लो उसने 50 लाख रुपए की साल की इनकम कमाई, एक्स मर गया, गवर्नमेंट कह रही उठ एक्स उठ, मेरे 50 लाख की इनकम में टैक्स लेके आ, क्या एक्स उठ जाएगा? सोच के बोला, क्या एक्स उठ जाएगा? बट क्या गवर्नमेंट टैक्स छोड़ देगी या लेगी? किससे लेगी? उसके रिप्रेजेंटेटिव जो होंगे उससे लेगी। या पे करने वाला एक्स है रिप्रेजेंटेटिव है? क्या पे करने वाला चेंज नहीं हो गया? और तुम कह रहे डायरेक्टली पे करते हैं। बट अब बताओ बर्डन एक्स की जेब पर ही आ रहा है नहीं आ रहा? क्योंकि उसी की सैलरी में से कट रहा है, उसी की इनकम में से तो ले रही है। तो सही डेफिनेशन जो है, लेवी एंड बर्डन अगर सेम पर्सन पर है तो वो एक डायरेक्ट टैक्स है। दूसरा एग्जांपल मैं देता हूं, आप में से किन किन के फादर जॉब करते हैं? अभी आपने बोला कईयों के फादर जॉब करते हैं। मेरा आपसे क्वेश्चन है, आज घर जाके आपने एक बात, जॉब जिनके फादर जॉब करते हैं, मेरे कहने पर आज घर जाके आपने पूछना है उनसे, आपके पापा को सैलरी मिलती होगी एक कंपनी से, मिलती होगी? उनसे बस ये पूछ लेना, पापा सैलरी में से कंपनी वाले कुछ टैक्स काट लेते हैं? पापा बोलेंगे हाँ बेटे। तो पूछना पापा उसको क्या बोलते हैं? पापा पता क्या बोलेंगे, ये तो नहीं पता बेटे क्या बोलते हैं, शायद ना टीडीएस बोलते हैं। एक नाम दे रहा हूं आज आपको, टीडीएस। सैलरी वालों को पता होगा, tax deduction at source, salary में से टीडीएस कट जाता है। अब ध्यान सुनना, आपके पापा की सैलरी 12 लाख है, कंपनी ने इसमें से 1 लाख रुपए काट लिया, अपने पास रख लिया, पापा को 11 लाख रुपए दे दिए, ठीक है जी, और 1 लाख रुपए कंपनी ने काट के पे कर दिया गवर्नमेंट को। आपके फादर ने कमाई कितने थे? 12 लाख। तो टैक्स लगा किस पर? पापा पर। ये 1 लाख रुपए का बर्डन भी किसकी जेब पर आ रहा है? पापा की जेब पर। बट क्या पे करने वाले पापा या कंपनी है? अब अगर पेमेंट के थ्रू घूमोगे तो तुम तो ये कह दोगे पेमेंट कोई और कर रहा है, that is indirect tax. But क्या ये इनडायरेक्ट है? ये डायरेक्ट टैक्स है।
आप समझो सर, पेमेंट का वर्ड ही नहीं है कहीं। डायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है ऐसा कोई भी टैक्स जिस पर्सन पर लेवी हुआ। अब सोच के बोल देना, मेरी डेफिनेशन पर आओ, क्या बर्डन भी आपके पापा की जेब पर आ रहा नहीं आ रहा? तो क्या ये डायरेक्ट है या नहीं है? तो सही डेफिनेशन क्या बोलोगे आज के बाद? डायरेक्ट टैक्स क्या बताओ, सही डेफिनेशन बोलो, लेवी एंड बर्डन अगर सेम पर्सन पर है तो वो क्या बन जाएगा? डायरेक्ट टैक्स। बस बात खत्म जी। मतलब जिस पर्सन पे लगा, जिस पर्सन पे लगा, अगर उसी की जेब पर बर्डन आ गया तो वो एक डायरेक्ट टैक्स है। बस ये पर ध्यान दो जी। अब अपने आप सारे बच्चे इनडायरेक्ट टैक्स की डेफिनेशन अपने आप बना दो, क्या होगा बताओ? इनडायरेक्ट टैक्स क्या होगा बताओ? अब अपने आप सारे बच्चे बोल दो, लेवी एंड बर्डन अगर सेम पर्सन पर है या डिफरेंट पर्सन पर है तो वो क्या बन जाएगा? पेमेंट मैं अभी भी यूज नहीं कर रहा। कई बच्चे बोलते हैं सर इनडायरेक्टली अगर पे कर रहे होंगे तो वो इनडायरेक्ट है, ऐसी कोई भी डेफिनेशन नहीं है। लेवी एंड बर्डन अगर डिफरेंट पर्सन पर है तो वो इनडायरेक्ट है। आपको मैं प्रूफ करता हूं। सारे बच्चे एक बात मेरे को बोल देना चाहिए, आप में से कौन कौन सा बच्चा, चलो मैं आपको बिल दिखा देता हूं जी, ये आपके सामने बिल है। फिर इसने जो भी सामान खाया है, मुर्गा मुर्गा जो भी खाया इसने, पता नहीं क्या खाया है, कढ़ाई झींगा मुर्गा लबाबदार पनीर, इसने जो भी खाया। इस दुकान का नाम दिख रहा है कहीं पे, पता नहीं क्या है, ये लिखा पंजाब ग्रिल, मेरे को लग ही रहा था। <laughs> ये चिकन वाली जो दुकानें होती है ना, इनके दुकान ऐसे होते हैं, इनके दुकान के नाम नॉर्मली पंजाब के नाम से ही होते हैं। तो पंजाब ग्रिल, कोई बंदा दुकान पे क्या होगा, मेरा बिल नहीं है मैं क्लियर कर दूं, मैंने गूगल से उठाया आपको दिखाने के लिए। तो पंजाब ग्रिल एक दुकान है, उसने ये सामान बेचा किसी पर्सन को, मान लो आप में से कोई पर्सन है उसको ये सामान बेचा, सारे बच्चे बोल देना, क्या इस दुकानदार ने, पहले बताओ क्या इस दुकानदार ने ये गुड्स बेचा नहीं बेचा? गुड्स बेचा। इस दुकानदार ने सर्विस भी दी आपको, मान लो वहां पर खाने का व्यवस्था दी तो मान लो सर्विस हो गई। तो जिसने गुड्स और सर्विस बेचा, गवर्नमेंट ने उस पर क्या लगा दिया? जीएसटी। क्या लगा दिया? अच्छा, अब ये लगा किसकी जेब पर है, क्या कस्टमर की या पंजाब ग्रिल की? पंजाब ग्रिल की। बट ये जीएसटी का बर्डन क्या पंजाब ग्रिल की जेब पर आ रहा है या उसने कस्टमर से रिकवर किया है? तो सारे बच्चे बोल दो, लेवी किस पर हुआ? पंजाब ग्रिल पर। और बर्डन किसकी जेब पर है? That is indirect tax. अगर लगा किसी और पर और बर्डन किसी और पर तो वो एक इनडायरेक्ट टैक्स बन जाता है। बस ये पर ध्यान दो जी। तो ये होता है आईडीटी का मीनिंग जी, ठीक है। तो आज के बाद आप कहीं पर भी ऑब्जर्व करो तो डेफिनेशन बिल्कुल सही बोलना कि डीटी का मतलब लेवी एंड बर्डन अगर सेम पर्सन पर है तो वो डायरेक्ट है, लेवी एंड बर्डन अगर डिफरेंट पर्सन पर है फोर वो क्या बन जाएगा? इनडायरेक्ट बन जाएगा, जैसे आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है जी। क्लियर है मेरी बात को जी? अब एक बार फटाफट से यहाँ पे आप देख लो। अब मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जी, ये रहा आपके सामने, देखो जी, बोलना एक बार क्या लिखा हुआ है, direct tax is a tax which is levied या इम्पोज एंड बर्डन और incidence of tax falls on same person. और देखो मैंने क्या लिखा है, जनरली, हर केस में ऐसा नहीं होता। Generally the payment of direct tax can not be pass on a different person. Normally हम डायरेक्टली पे करते हैं, बट कुछ केस में हमें पास करनी पड़ सकती है, बट आपका ऊपर वाली लाइन सेम रहेगी, लेवी एंड बर्डन जो है वो सेम पर्सन पर ही आएगा। ठीक है जी। उसके बाद अब बताओ जी, लेवी किस पे हो रही है, टोटल इनकम। ठीक है जी, जैसे सैलरी पर लगता है, बिजनेस की इनकम पर हो गया, गिफ्ट पर हो गया। सर क्या गिफ्ट पर भी टैक्स लगता है? क्या गिफ्ट पर भी टैक्स है? बताओ आपको क्या लगता है, लगना चाहिए गिफ्ट पे टैक्स? आपकी जानकारी के लिए बोल दूं, है गिफ्ट पर भी, बट जो आप गिफ्ट देते हो उस पर नहीं है। आपके गिफ्ट होते ही कितने हैं? आ, आज तक आपने कितने का गिफ्ट दिया बताना एक बार। काम ही खत्म ना लायक बच्चा कह रहा है गिफ्ट ही नहीं दिया मैंने। अच्छा, और, और अभिषेक किसको गिफ्ट दिया? अभिषेक बताएगा। अभिषेक की शादी भी हो गई है, चेहरे पे स्माइल देख रहे हो अभिषेक के? एक बार सारे बच्चे अभिषेक को देखेंगे। अभिषेक शर्मा रहा है देखो। अभिषेक अगर चुन्नी लाता तो ऐसे कर लेता। <laughs> और साथ में जीत की भी शादी हो गई है, आपकी भी शादी हो गई ना जीत? हाँ। और आप में से किसी की तो नहीं हुई अभी? मेरी तरफ क्या देख रहे हो? आपको मेरे चेहरे से क्या लग रहा है? हो, अच्छा हो गई, मतलब एक बच्चे ने बोला हो गई, तो मतलब मेरे चेहरे पे कोई उदासी भाव है क्या? और ये, ये कहावत पता नहीं कहां से बनी कि शादी के बाद लोग मायूस हो जाते हैं। ऐसा नहीं होता भाई, मैं अपनी वाइफ से डरता नहीं हूं। क्या, क्या होगा, पोछे मारने पड़ेंगे, झाड़ू मारने पड़ेंगे, क्या होगा उससे? मार <laughs> बच्चा कह रहा अच्छा चलो सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, वापस आओ जी। तो आप में से वैसे नॉर्मली एक बात पूछ रहा हूं, आप में से वैसे किस किसने कभी कोई गिफ्ट दिया है, बताना एक बार। गिफ्ट दिया है, कोई बात नहीं, ये नहीं पूछूंगा किसको दिया कैसे किया, वो एक बार मैं एक वो है तो खड़ा करो, किसने दिया है कभी, और किसने कभी कोई गिफ्ट दिया नहीं, कभी नहीं दिया किसी को भी। बाकी सब बच्चे, कई बच्चे तो बैठे ऐसे हैं उनके हाथ ही नहीं खुल रहे, देखो मैं नहीं बता सकती, बड़ी मुश्किल से हाथ गर्म हुए हैं। अच्छा ये बड़ी सब मुसीबत है सर्दियों के अंदर, हाथ और पैर ये ठंडे ही रहते हैं कई बार। कई मेरे को याद है बचपन में तो मैं मम्मी की रजाई में घुस जाता था, मम्मी को ठंडे ठंडे पैर लगाता था, मम्मी कहती थी उधर वो नालायक है, यहाँ खुद इतनी मुश्किल से गर्म की है, तू आगे मजे ले रहा है मेरे यहाँ पे। तो अब सुनो ध्यान से, मैं दोबारा से एक बार लास्ट टाइम बोल रहा हूँ, दोबारा से दोबारा से दोबारा से। क्वेश्चन समझ में आ गया मेरा? क्वेश्चन क्या है? किस किसने कभी किसी को गिफ्ट दिया है?
दिया है, अच्छे से एड्रेस करो। चलो, और किस किसने कभी नहीं दिया? कभी नहीं दिया किसी को, मम्मी को, पापा को, कभी नहीं। ये तो गलत बात है फिर। बच्चा ऐसे चौड़ा होकर अगर मैंने देख लो मैंने कितना अच्छा काम, गलत है नालायक। मम्मी पापा को तो कभी ना कभी गिफ्ट दे दिया करो, उनके बर्थडे पर कभी नहीं दिया कुछ। हाँ तो फिर दिए तो मम्मी मतलब क्या सोच रहे थे आप? देखो मैंने कुछ नहीं कहा, आप देख रहे हो और मैं बिल्कुल यहां खड़ा हूं जी, देखो मेरे दोनों हाथ ऐसे हैं। मैंने क्या बोला, किस किसने गिफ्ट, बच्चे ने एज्यूम कर लिया किसको, उसको तो नहीं दिया। अरे राम, ओ my God, भाई गिफ्ट तो मम्मी को भी हो सकता है, क्यों जी? बात सही है ना मेरी? बिल्कुल हाँ। अरे किस किसने, चलो ये तो दिया की बात हो गई, किस किस को गिफ्ट मिला है, हैंड करना, किस किस को गिफ्ट मिला है? ये देखो नालायक, लेने वाले हैं देने वाले नहीं है, मिला तो है। अब सुनो ध्यान से, लाइव वाले बच्चे कह रहे हैं हंसते चेहरे के पीछे दर्द बहुत होता है। <laughs> ऐसे हद हो गया, हंसते चेहरे के पीछे कह रहा दर्द बहुत होता है। बुरी है मोहब्बत, मोहब्बत बुरी है। आपको पता है शायरी के बाद ऐसे ऐसे करते हैं, बुरी है मोहब्बत, मोहब्बत बुरी है, लोग कहे जा रहे हैं किए जा रहे हैं। लाइन बहुत डीप है कि सब लोग क्या कह रहे हैं कि बुरी है मोहब्बत, मोहब्बत बुरी है, लोग कहे जा रहे हैं किए जा रहे हैं। यही चल रहा है आजकल जी। चलो वापस आओ जी, हमने मुशायरा कोई ऑर्गेनाइज नहीं किया ना, आपने मुझे सिर की फीस दी है, ये बीच बीच में कभी निकल के आ जाता है। सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं। अब एक बात बताओ, आप में से कई कईयों ने बोला गिफ्ट दिए हैं लिए हैं, अब एक बार थोड़ा सा मेरे को ये बोल देना, कितने तक के हाईएस्ट गिफ्ट आपने कितने तक का दिया है? ओ my God, सत्रह हजार पे किसको दिया आपने? अच्छा फिर ठीक है, क्या दिया था? फोन? हाँ फोन ही आया होगा इतने का तो ठीक है जी। और, और इससे कोई हाईएस्ट लिमिट कुछ? सत्रह हजार रुपये का लिया, किससे लिया? पापा से, बस उन्होंने दिया, आपने ले लिया उनसे। क्या लिया? फोन ही लिया होगा आपने भी जी। और इसके अलावा मतलब और कोई लिमिट बताना चाहता हूं? हाँ इस, चलो इसके नीचे कोई लिमिट। दो हजार किसको दिया? पापा मम्मी सबको। किसके पापा मम्मी? थोड़ा क्लियर भी करना होता है ना, क्योंकि आजकल पापा मम्मी भी तो दो दो होते हैं कई बार। हाँ जी, तो आपने पापा मम्मी को, ठीक है ओके। क्या दिया आपने उनको?
फोटो फ्रेम दिया था तो पापा मम्मी को दिया। और लाइव में 200 एक बच्चा कह रहा है, 200 एक बच्चा कह रहा है 11 रुपए, नालायक है तू बेटे, बिल्कुल ही 11 रुपए का गिफ्ट दे दिया। इधर सुनो ध्यान से, अब सुनो, आप एक लिमिट देख पा रहे हो कितने का गिफ्ट चल रहे हैं, 2000, 17,000 और 400, 500, 200। और यहाँ पे लाइव में तो कई बच्चे नालायक हैं, 28,211 रुपए, 32,000 रुपए का लैपटॉप है, 10 रुपए वाला पेन दिया है, 499 रुपए का गिफ्ट दिया। अब सारे बच्चे सोच के बताना, बहुत ध्यान सुनना, क्या इन गिफ्ट पे गवर्नमेंट टैक्स लगाएगी? क्यों लगाएगी? गवर्नमेंट कह रही चलो भाग यहां से। सर गवर्नमेंट इनके लिए नहीं बैठी हुई, गवर्नमेंट जो गिफ्ट का लो लेकर आई है वो लो लेकर आई है जो ब्लैक मनी से व्हाइट मनी कन्वर्ट करते थे गिफ्ट के रूट से। आपकी मैं आंखें खोल दूंगा जब मैं गिफ्ट के लो में आऊंगा। लोग 50-50 करोड़ रुपए का गिफ्ट करते थे, गिफ्ट हो रहा है 5 करोड़, 10 करोड़, 50 करोड़, और ये गिफ्ट का लो बना सन 2009 में। सन 2009 से पहले गिफ्ट पे टैक्स था ही नहीं। गिफ्ट पे टैक्स क्यों नहीं था? क्योंकि गिफ्ट का मतलब क्या होता है? Out of natural love and affection. मैं अभी बनारस गया, बनारस में बच्चों से मिला तो बच्चों ने मुझे वहां पे गिफ्ट दिया, और वो गिफ्ट स्पेशल बच्चे ड्राइंग बनाकर लेकर आए, स्केच बनाकर लेकर आए। तो ये क्या है? प्यार ही तो है ना एक। भाई उन्होंने मुझे गिफ्ट क्या दिया? Out of natural love and affection, जो उनका मेरे प्रति मोहब्बत थी, उनको लगा नहीं मेरे को सर के लिए कुछ करना चाहिए, उन्होंने वो किया। तो गवर्नमेंट गिफ्ट का मतलब यही सोचती थी भाई, गिफ्ट का मतलब तो यही होता है। बट लोगों ने एक्चुअल में दिखाया गिफ्ट का मतलब होता क्या है। लोगों ने ब्लैक मनी से व्हाइट मनी कन्वर्ट कर दी। ब्लैक मनी से व्हाइट मनी कैसे कन्वर्ट किया, आपको एक, एक एग्जांपल को सुनाता हूं, बाकी डिटेल में करूंगा बाद में। आपको सिंपल एग्जांपल दे रहा हूं। जैसे मान लो ये बच्चा क्या नाम है? आशीर्वाद। ओ my God, कितना अच्छा नाम है आशीर्वाद। अब आशीर्वाद ने क्या हुआ, जैसे मान लो ध्यान सुना, अब मेरे को आपके ऊपर एग्जांपल लेने का मन भी नहीं कर रहा, इतना अच्छा नाम है आपका आशीर्वाद। और बताओ यार कोई दूसरा नाम है? करण, जसकरण। चलो मान लो एक बच्चा है जसकरण, ठीक है जी, ये क्या था? जसकरण है, और अपना नाम लेता हूं, मान लो विवेक, ठीक है जी। अब बहुत ध्यान सुना, लाइव वाले बच्चे भी, हेलो भाई साहब इधर देखो, जसकरण और विवेक है, बहुत ध्यान सुनना। जसकरण के पापा पता क्या करते हैं? इसके फादर एक कंपनी में जॉब करते हैं, इनको मिलती है सैलरी। बहुत ध्यान सुनना, आज की क्लास का ऑलमोस्ट लास्ट पॉइंट है। जसकरण के फादर एक कंपनी में जॉब करते हैं, इनको मिलती है सैलरी। सारे बच्चे बताना, सैलरी कैश में मिलती है, अकाउंट में आती है? अकाउंट। अकाउंट में आने वाले पैसे को हम बोलते हैं व्हाइट मनी।
अकाउंट में आने वाले पैसे को हम बोलते हैं व्हाइट मनी। ये बात ध्यान देना। वीजी है, ये बिजनेसमैन है, मेरा कोचिंग का बिजनेस है और भी मेरे कई बिजनेस है। मेरे पास कैश आता है, आप लोगों ने मान लो मुझे फीस दे पे की कैश में, वो कैश मैंने बैंक में जमा नहीं कराया मान लो, अब कैश बैंक में जमा नहीं कराया, वो मेरी बन गई ब्लैक मनी, क्योंकि वो गवर्नमेंट को पता ही नहीं लगा ना, मेरे पास आया मैंने बैंक में जमा नहीं कराया, ये ब्लैक मनी बन गई, क्योंकि गवर्नमेंट को इसकी इंफॉर्मेशन ही नहीं है। गवर्नमेंट को तो वही पैसा पता है जो मेरे बैंक में है, मैंने पैसा बैंक में दिखाया नहीं। अभी रेड भी पड़ी थी एक, पता नहीं सांसद के घर में या किसके घर में, कितने सौ करोड़ रुपए कैश मिला था, कितने, तीन सौ करोड़ रुपए भाई साहब, साढ़े तीन सौ करोड़, साढ़े तीन सौ करोड़ भाई साहब, पेटियां गिर रही हैं, देख लो। ये ब्लैक मनी है जिसका अकाउंट में कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। इलेक्शन आने वाले हैं, सारी ब्लैक मनी चलेगी। मैं बीजेपी को वोट दूंगा, एक पेटी घर में आएगी, मैं आम आदमी पार्टी का हूं, ऐसा हो जाता दो मिनट में ऐसा होता सर। वोट बिकते हैं इलेक्शन के अंदर, और नॉर्मली कौन से वोट बिकते हैं? जो लोग झुग्गी झोपड़ी के अंदर रहते हैं, कभी आप देखना वहां पे, वहीं पे सब घूम रहे होते हैं। पढ़ा लिखा इंसान के वोट थोड़ा खरीद लेगा। मेरे पास कोई आएगा मैं वोट क्यों बेच दूंगा अपना, मेरे अंदर दिमाग नहीं है। बट जो गरीब जनता है, जो झुग्गी झोपड़ी वाले हैं, उनको पैसे चाहिए होते हैं। तो किसका है? राम मंदिर इसने बनवाया उसका हूं, मोदी जी का हूं, और किसी का नहीं हूं मैं। अच्छा ये पांच लाख, मैं तो आपका ही था स्टार्टिंग से, चाहे कोई भी राम मंदिर बनवाए। ऐसा होता है सर, आपको रियलिटी बता रहा हूं मैं। अब ये सारी की सारी क्या है? ये ब्लैक मनी है, इसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। अब बहुत ध्यान सुनना, मेरे पास ब्लैक मनी है, इसके पास व्हाइट मनी है, सारे बच्चे दिमाग खोल लो, प्रैक्टिकल लेके जा रहा हूं, एंड प्रैक्टिस वर्ड है ना, अब सुनो ध्यान से प्रैक्टिकल क्या होता है। मेरे पास ब्लैक मनी, इस, इसके पास व्हाइट मनी। अब क्या हुआ, जसकीरत के पापा को ना घर खरीदना है, इसको लगा पापा सीएस बन गया हूं, क्या दो कमरों के घर में रह रहे हो, थोड़ा सा तो अच्छा घर ले लो, मैं भी पैसे कमा रहा हूं। तो पापा ने बोला चल ऐसे बेटे घर देख के आते हैं। घर देखने गए, बहुत बढ़िया घर इनको अच्छा लगा, इनको ये घर पसंद आ गया जी। घर पसंद आ गया, घर कितने का है? ये घर है दो करोड़ रुपए का। बिल्डर ने बोल दिया साहब पचास लाख रुपए कैश लगेगा। ऐसा बिल्डर बोलते हैं? आपको पता है बिल्डर कैश मांगते हैं? किस किस को पता है ये बात? नहीं पता, मैं बता रहा हूं। जब भी तुम प्रॉपर्टी परचेस करोगे बिल्डर हमेशा कैश मांगता है, हमेशा। ऐसा कोई बिल्डर होगा ही नहीं सारे पैसे व्हाइट में ले ले, वहां कैश चलता है। इसके बाद परेशान, कैश तो है नहीं क्योंकि सारा पैसा बैंक में आता है। जसकीरत एक और अलग ही निकला क्योंकि इसने वही रटा था टैक्स को। कह रहा पापा हाँ कैश चाहिए ना, बैंक से निकाल के ले आता हूं, बैंक से निकाल के पचास लाख रुपए लेता हूं, ये तो ब्लैक मनी हो जाएगी। पापा ने कहा इधर आ बेटे, इधर आ। पहली बात तूने टैक्स पढ़ा क्यों?
और दूसरी बात तूने मुझे बताया क्यों जो ये बताया तूने, बैंक में पैसा पड़ा है उसको तुम एटीएम से विड्रॉ कर लो, वो ब्लैक मनी बन जाएगा क्या? अरे नालायक, वो व्हाइट मनी ही है, कैश ब्लैक मनी नहीं होता। जो पैसा अकाउंट में नहीं है वो ब्लैक मनी होता है। फिर तो मैं बैंक एटीएम से सौ रुपए निकाल के लेकर आ गया, वो तो ब्लैक मनी बन गया। अरे नालायक, वो अकाउंट में तो शो हो चुका है ना, वो ब्लैक मनी कहां से हो गया? तो इसने बोला कि भाई साहब फिर अब ब्लैक मनी कहां से लेके आए? अच्छा अब मेरा बिजनेस है, मेरे पास ब्लैक मनी आता है, ऐसा पैसा पड़ा है। ये चले गए एक सीएस के पास, और सीएस मान लो आप में से कोई बच्चा है, सब बच्चे सीएस बन गए, मान लो आपकी एक पूरी फर्म है, आपके पास ये जसकीरत के फादर आ गए, यहां एक सीएस साहब बैठे हैं, बहुत ध्यान सुनना, इधर जसकीरत के फादर आ गए, इधर वीजी है। वीजी को ना व्हाइट मनी चाहिए। अच्छा वीजी को व्हाइट मनी क्यों चाहिए? वीजी को सामान परचेस करना है। अब इसको सामान परचेस करना है, इसके पास सारा ब्लैक मनी है, इसको लग रहा है परचेस करूंगा तो गवर्नमेंट पूछेगी ना पैसा कहां से आया, खाते में तो है नहीं तेरे, खाता पड़ा कंगाल, और तू सामान पे सामान परचेस कर रहा है, कहां से? हाँ कहां से, कहां से, कहां से, कहां से आया पता ही नहीं ना। अब पता ही नहीं तो इसको, इसको बैंक में पैसा चाहिए। अब क्या हुआ, सीएस ने कहा टेंशन मत लो, जसकीरत के फादर इधर वीजी, जसकीरत के फादर को इसने बोल दिया सीएस साहब ने कि आप पचास लाख रुपए का चेक गिफ्ट कर दो इसको, पचास लाख रुपए का चेक इनके खाते में ट्रांसफर करवा दो और दिखा दो गिफ्ट। और मेरे को क्या बोल दिया, पचास लाख का कैश इनको पकड़ा दो। इधर से क्या चला गया, बोलो बोलो क्या चला गया, कैश। उधर से क्या मेरे पास आ गया, पचास लाख व्हाइट में आ गया। गवर्नमेंट को क्या लग रहा है, उसने क्या दिया है, और गिफ्ट पे टैक्स था ही नहीं। गिफ्ट पे टैक्स आपको नहीं लग रहा ब्लैक मनी से व्हाइट मनी कन्वर्ट हो गई? ये करते थे लोग इंडिया में, ये लोगों ने धंधा बना रखा था गिफ्ट के रूट से black money white money convert. अब गवर्नमेंट को लगा प्यार होता है, बट प्यार पचास लाख का, एक करोड़ का, पचास करोड़ का। फिर जब गवर्नमेंट ने सर्च किया, गवर्नमेंट का तुम्हारी ऐसी की तैसी भाई साहब ब्लैक मनी से व्हाइट मनी कन्वर्ट हो रही है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, इनकम टैक्स में लो इंसर्ट कर दिया गिफ्ट का। गवर्नमेंट ने कहा सुनो अब गिफ्ट के लो पे भी टैक्स है, गिफ्ट भी तुम्हारी इनकम है, बट हम सबको कवर नहीं कर रहे। ये छोटे छोटे बच्चे दो दो सौ रुपए वाले, सौ सौ रुपए वाले, ग्यारह रुपए वाला, इनको क्या कवर करेंगे बेचारे। हम एक लिमिट लगा रहे हैं प्यार करने की। गवर्नमेंट ने एक प्यार करने की लिमिट लगा दी कि अगर किसी पर्सन ने प्यार किया पूरे साल में पचास हजार रुपए तक तो वो प्यार एग्जम्प्ट है। तो प्यार, बट अगर किसी पर्सन ने प्यार किया पूरे साल में पचास हजार से ज्यादा, तो प्यार करने वाले के हाथ में नहीं, प्यार लेने वाले के हाथ में सारा प्यार टैक्सेबल है।
मतलब जिसने गिफ्ट दिया उसके हाथ में नहीं, जिसने गिफ्ट जिसको मिला है ना उसके हाथ में सारी टैक्सेबिलिटी कर दी अदर सोर्स के चैप्टर में। एक चैप्टर है अदर सोर्स का। मैं आपको ये बता रहा हूं कि इनकम टैक्स में गिफ्ट पर भी टैक्स आएगा आपका। तो ये सारी बात आपको इनकम टैक्स में पढ़नी है, बहुत कुछ पढ़ना है सर आपको। भाई साहब दुनिया दिख जाएगी कि जो आप सुनते थे उसकी रियल लाइफ तो ये थी अब, ठीक है जी। तो यहां पे एक बार देखो मैंने क्या लिखा है, जो ये लगेगा वो किस पे लगेगा, सैलरी की इनकम होती है, बिजनेस की इनकम होगी, गिफ्ट की इनकम होगी, इंटरेस्ट की इनकम होगी, डिविडेंड की इनकम होगी, कैपिटल गेन की इनकम होगी, दुनिया जहान की इनकम है, उन इनकम पे क्या लगता है, इनकम टैक्स आपका लग जाता है। टैक्सेबल इवेंट क्या है, इनकम अराइज होना, बट कब, in excess of threshold limit. Income tax में एक थ्रेशोल्ड लिमिट होती है, जैसे एक बच्चे ने मुझे कहा था कि सर कुछ लिमिट के बाद ही लगता होगा, यस ढाई लाख रुपए की लिमिट होती है, तीन लाख की भी है, पांच लाख की भी है। वो लिमिट क्या है हम चैप्टर नंबर वन में डिस्कस करेंगे। अभी बस इतना लगाओ कि हर इंसान को स्टार्टिंग से इनकम टैक्स पे नहीं करना होता, एक लिमिट के बाद ही इनकम टैक्स पे करना होता है, उससे पहले इनकम टैक्स पे नहीं करना होता। बस ये बात ध्यान दीजिए। क्या मेरी बात आपको समझ में आ रही है? ठीक है जी। अब यहां पे एक बार आओ जी, मीनिंग ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स एक बार चेक करना, बोलना इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब, सारे बच्चे बोलो जी क्या है, थोड़ा सा एनर्जी लेके आओ फटाफट से। क्या लिखा है जी, indirect tax is a tax which is levied या impose and burden और incidence of tax falls on some other person like customer, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इनडायरेक्ट। ठीक है जी। उसके बाद ये लेवी किस पे होगा, गुड्स और सर्विस और बोथ। दोबारा बोलो किस पे लगेगा, गुड्स और सर्विस और, एक बार फिर बोलो गुड्स और सर्विसेज और बोथ। अब सारे बच्चे बताना मेरे को, मैं जो आपके सामने काम कर रहा हूं ये क्या है? आवाज नहीं आ रही यार। लाइव वाले बच्चे क्या मुझे आंसर दे सकते हैं कि मैं जो आपके सामने क्या कर रहा हूं? ये सारे बच्चे कह रहे हैं सर्विस, मैं इन पे विश्वास नहीं करता, आप मुझे बताओ ये क्या है। और जिन बच्चों ने सर्विस बोला मेरे काम को, अभिषेक ध्यान रखना, इनको बुक्स नहीं देनी। क्या कह दिया हमने? क्या? आपने सर्विस बोला ना, तो फिर बुक्स क्यों ले रहे हो मेरे से? बुक्स भी सर्विस है या गुड्स है? मेरा काम जो है combination of goods and service. अरे हर टीचर जो पढ़ा रहा है वो गुड्स एंड सर्विस में डील कर रहा है। अगर सर्विस है तो फिर बुक्स नहीं होनी चाहिए ना। तो मेरा काम गुड्स एंड सर्विस है। अब ध्यान सुनना, कंसल्टेंसी दी मैंने आपको, ये क्या है? Purely service. आपने बाहर छोले भटूरे खाए, वो प्योर गुड्स हैं। तो गवर्नमेंट ने क्लियरली बोला कि जीएसटी गुड्स पर भी है और सर्विस पर भी है, और दोनों पर भी है। जहां गुड्स होगा वहां पर भी है, सिर्फ सर्विस है वहां पर भी है, और अगर गुड्स एंड सर्विस दोनों है वहां पर भी जीएसटी एप्लीकेबल होगा। बस ये बात ध्यान। और टैक्सेबल इवेंट का मतलब है सप्लाई, सप्लाई पर जीएसटी सप्लाई पर लगता है। अब ये सप्लाई क्या होता है इसकी टेंशन छोड़ दो, आगे जाके देख लेंगे। और इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे क्या लगती है? कस्टम ड्यूटी लगती है। इस पे जीएसटी भी एप्लीकेबल होता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे, और इस पे कस्टम ड्यूटी भी एप्लीकेबल होती है। बस ध्यान दो।
ठीक है जी। अब आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, देन फिर मैं क्लास ओवर करूंगा, फिर हम मिलेंगे अगली क्लास में। अच्छा एक बार सुन लो थोड़ा क्लास का, पहले सुन लो। क्लासेस हमारी आज क्या है, हमारा संडे है ना वैसे, तो हमारी लक्ष्मी नगर में क्लासेस चलेंगी ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे, संडे, ठीक है जी। ये आपकी संडे होगा, मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद पटेल नगर के अंदर मेरी क्लास चलती है मंडे, वेनसडे, फ्राइडे, ठीक है। अब जिस संडे यहां पे होगी उस संडे वहां नहीं होगी, जिस संडे वहां होगी उस संडे यहां नहीं होगी, संडे होगी बट, ठीक है जी। उसके बाद, उसके बाद ध्यान सुनना मेरी बात को। अब ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे, जो लाइव वाले बच्चे मेरे सामने बैठे, मैं पहले उनकी बात कर लूं। टीटीएस में यहां पर मेरा चलेगा इनकम टैक्स और वहां पर मेरा चलेगा जीएसटी, ठीक है। वहां पर मैं जीएसटी स्टार्ट कराऊंगा, यहां पर मैं इनकम टैक्स स्टार्ट कराऊंगा। लाइव वाले बच्चे ध्यान सुने, आपको यह मानना है कि आपका बैच डेली है, जो लाइव बच्चे बैठे हैं आपका बैच डेली है, जितने बच्चे भी लाइव के अंदर हैं, क्योंकि आपको डेली क्लास आएगी, आपका सिलेबस आपका ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा मार्च के एंड या अप्रैल के फर्स्ट वीक तक। और अब आपके पास भी ऑप्शन है, ये सेम ऑप्शन है। अब ये ऑप्शन कैसे है, मतलब टीटीएस में अगर आप यहाँ पे आ रहे हो तो आप एमडब्ल्यूएफ में या तो लाइव क्लास देख सकते हो आपकी एप्लीकेशन पर ही, नहीं तो आप पटेल नगर भी विजिट कर सकते हो, वो आपके पास ऑप्शन है, ठीक है जी। अगर आपको लगता है नहीं सर मेरे को लक्ष्मी नगर ही ज्वाइन करना है, मैं एमडब्ल्यूएफ में ऑप्ट ही नहीं करना चाहता, मेरे को वो ऑप्ट करना ही नहीं है, मैं तो बस यहीं पे खत्म करूंगा, तो यहां पर भी खत्म होगा, यहां पर भी पूरा बैच खत्म होगा, बट वो फिर थोड़ा सा डिले हो जाएगा। फिर ऑब्वियस बात है वो अप्रैल एंड की बात मान के चलो कि वो अप्रैल एंड में जाएगा। मैं आपको ये रिकमेंडेशन दूंगा, अगर थोड़ी सी मेहनत करोगे, स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत एक साथ साथ क्लासेस देख लोगे, क्योंकि अभी स्टार्टिंग आप कर सकते हो, ठीक है, आपका जल्दी खत्म हो जाएगा। और मुझे लगता है जून में टाइम बहुत कम होता है, टाइम बहुत कम होता है, हमें प्रैक्टिस के लिए कम से कम एक डेढ़ महीना लास्ट का चाहिए होता है, ठीक है जी। तो बट फेस टू फेस वाले के पास दोनों ऑप्शन है, आप टीटीएसएस के अंदर भी आओगे तो भी खत्म होगा, पहले यहाँ इनकम टैक्स होगा फिर यहाँ जीएसटी होगा, बट अगर आप दोनों एक साथ कर लोगे तो आपके लिए अच्छा, आपका जल्दी खत्म हो जाएगा। बाकी लाइव वाले बच्चों को तो बस ये मानना है कि आपको मंडे टू सैटरडे क्लास देखनी ही देखनी है, आपकी एप्लीकेशन पर तो डेली क्लास आएगी, एक दिन इनकम टैक्स एक दिन जीएसटी। और ये मत सोचना कि क्या हम कंफ्यूज हो जाएंगे, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे, क्योंकि दोनों एक्ट ही अलग है, आपस में कोई इंटरलिंकिंग ही नहीं है ना। इनकम टैक्स बिल्कुल अलग है, जीएसटी बिल्कुल अलग है, आपस में कोई लेना देना ही नहीं है दोनों का। तो आप ये तो बिल्कुल मत मानना कि हम कंफ्यूज ही ना हो जाएं कहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जी, ठीक है जी। और बाकी आपको बैच एंडिंग डेट मैंने बता दी है। टाइमिंग अभी हमारी साढ़े आठ है, क्योंकि ठंड का टाइम है, वैसे मैं साढ़े आठ में पहली बार बैच रख रहा हूँ, नहीं तो मेरी क्लास होती है आठ बजे, ठीक है। बट थोड़ी सी ठंड कम हो जाएगी, जैसे मान लो फरवरी के एंड तक या मान लो फरवरी के मिड में ठंड कम हो गई, तो फिर हम इसको आठ बजे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है ना। या क्या बच्चा कह रहा है हम तो सोचते हैं नो करवा देंगे आपसे, हम तो नो सोच के, नो मत सोचना। मैं आपको बस एक बात बोलूंगा, अगर आने वाले पांच महीने दे दोगे आपको दिसंबर नहीं देखना पड़ेगा।
सर्दी गर्मी सब भूल जाओ एक बार, ये रिक्वेस्ट है आपसे हाथ जोड़ के, अगर आप सच में पास होना चाहते हो, अगर आप सिर्फ जून में ट्राई के लिए देना चाहते हो तो फिर वो आपकी मर्जी कि मैं एक बार पेपर का पैटर्न देखना चाहता हूं तो वो आपकी वो है। बट अगर पास होना चाहते हो, अगले पांच महीने सर्दी गर्मी एक बार भूल जाओ, पांच महीने बस अपनी बॉडी को थोड़ा सा पेन दे दो, रिजल्ट एक बार निकल गया ना, बिलीव मी आप याद करोगे कि हमने कुछ किया है अच्छे से, ठीक है ना। तो टाइम अभी साढ़े आठ ही रहेगा, साढ़े आठ से लेकर सवा ग्यारह, साढ़े ग्यारह हमारी नॉर्मली क्लास होगी, ठीक है। मतलब आप मान के चलो तीन ढाई पौने तीन तीन घंटे की हमारी क्लास लेंथ रहेगी, क्योंकि हम प्रैक्टिस भी ज़्यादा अच्छे से करनी है, क्वेश्चन भी सोल्व करने हैं, सब कुछ हमें करना है, तो वो आप निश्चिंत रहो, उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है। बस आपने बस एक काम घर आके करना है, डेली रिवाइज करना है, और अगर कुछ क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ तो आपने होमवर्क एक बार ट्राई करके आने हैं, उसको हम घर से आने के बाद यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि आपसे क्वेश्चन जो नहीं हुए उसको हम यहाँ पे डिस्कस भी करेंगे जी। ये बातें बिल्कुल क्लियर है जी। और बाकी बस यही है। और बाकी अगर किसी और बच्चे का डाउट रह गया हो तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा। और एक बात और सुन लेना, जो चैप्टर नंबर वन इनकम टैक्स का है, जो यूट्यूब पे बच्चे लाइव बैठे हैं, चैप्टर नंबर वन ऑलमोस्ट यूट्यूब पे आपका लाइव भी चलेगा, ठीक है जी। जितने बच्चे भी लाइव बैठे हैं तो आप वहां से भी चैप्टर नंबर वन की जो अमेंडमेंट्स है कवर कर सकते हो। बाकी जो बच्चे पहले पढ़ चुके हैं उनके लिए अमेंडमेंट क्लास आएगी, मैंने पहले भी आपसे वादा किया है, वो फरवरी के अंदर आपकी अमेंडमेंट क्लास आ जाएगी जी। और बुक्स सब बच्चों को ऑफिस से मिल जाएगी। आपने अगर एडमिशन हो चुका है आज ही जाके आप तीन बुक्स ले सकते हो, प्रिंट होके आ चुकी हैं, ठीक है। और अगर एडमिशन नहीं हुआ है, जब भी आप एडमिशन कराओगे आपको बुक्स आपके बाय हैंड ही मिल जाएंगी जी, ठीक है जी। बात समझ में आ रही है जी? बुक्स हाँ, पटेल नगर में एडमिशन करें तो वहां से भी ले सकते हो, यहाँ से भी, जैसे मर्जी आपको, कोई दिक्कत नहीं। आप रसीद दिखा दोगे वहां के तो यहाँ मिल जाएंगे, उस पर साइन कर देंगे वो, नहीं तो फिर वहां भी बुक्स होगी, वहां भी मिल जाएंगे, ठीक है। कल भी मेरी क्लास होगी, कल मेरी पटेल नगर होगी, जीएसटी की पहली क्लास है। चलो अब मैं बस दो तीन मिनट आपके लूंगा, देन फिर क्लास में पैक कर रहा हूँ आज की। अच्छा क्लास के नोट्स ध्यान रखना जी, ये पहली ना पहली कुछ क्लासेस के नोट्स में आपके व्हाट्सएप में कौन कौन ऐड हो चुका है व्हाट्सएप में? ओह, काफी सारे बच्चे ऐड नहीं हुए। तो आप ऐसा करना, जो बच्चे आई थिंक कई बच्चों का एडमिशन नहीं हुआ होगा आप में से अभी, तो जिन बच्चों का भी एडमिशन नहीं हुआ तो उसकी बात एक अलग है, जिनका एडमिशन हो चुका है, अभिषेक जी पीछे खड़े हैं, उनसे आप कॉन्टेक्ट कर लेना। आपका हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बन चुका है, उसमें आपको ऐड कर देंगे। जितने भी आपके डाउट्स होंगे व्हाट्सएप ग्रुप में आपके आते रहेंगे, जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो मैं सारी व्हाट्सएप ग्रुप में आपको देता रहूंगा, ठीक है। बट उस व्हाट्सएप ग्रुप का यूज सिर्फ पढ़ने के पर्पज के लिए होगा। कोई किसी, देखो मैं, मैं आपको थोड़ा बता दूं, मैं टीचिंग में हूं दस साल से, बट मैं टीचिंग में नहीं भी हूं। कई बच्चों को लगता है कि नहीं यार गाबा सर ऐसे बोलते हैं, बट मेरा दिल जानता है मैं कितना अंदर से अप, मतलब मैं अपनी बढ़ाई नहीं करना चाहता, बट मैं इतनी सी बात बोलूंगा कि कोई भी मेरे ग्रुप में या कहीं मेरे सामने ना किसी टीचर की बुराई करेगा, ना किसी टीचर की बात करेगा, क्योंकि मेरे को अच्छा नहीं लगता किसी टीचर के बारे में बुरा सुनना या कुछ करना। अगर कईयों को लगता है ना कि इसके बारे में उसका बुरा बोलूंगा तो अच्छा लगेगा, सॉरी सर, मतलब मैं ऐसा इंसान नहीं हूं, मैं थोड़ा सा उनसे हटके चलता हूं, क्योंकि मेरी लाइन ही अलग है। मेरे को एक लाइन याद आती है कि लोग सोचते हैं कि हम विवेक को हरा देंगे, उनको यही नहीं पता कि विवेक वो गेम ही नहीं खेल रहा।
मैं वो गेम से ही बाहर हूं, मेरी दुनिया ही अलग है, मेरी गेम ही अलग है। मेरा काम सिर्फ यह है कि आपके लिए दिन रात मेहनत करना, दैट्स ऑल, ठीक है जी। और आपने मेरे यूट्यूब पे भी कभी किसी की बुराई नहीं सुनी होगी, और अगर कोई बुराई करता भी है मैं उसको इग्नोर कर देता हूं, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे, मैंने कहा ना, वो लड़ने मरने बैठ जाते हैं, तो सर वो कभी बच्चे पास हुए भी नहीं, कभी बच्चे पास होंगे भी नहीं। मैंने कहा ना पास होने वाले बच्चे की खासियत होती है, सिर्फ मेरा फोकस मेरे सामने है, दैट्स ऑल। मैं मेहनत करने के लिए आया हूं और मुझे मेहनत करनी है, दैट्स ऑल, काम खत्म बस। बात समझ में आ रही नहीं मेरी? तो आपको भी ऐसा इंसान बनना है। मेरे से आप पढ़ने के लिए आए हो, आपकी लाइफ भी चेंज जिस दिन हो जाएगी ना, मेरा पढ़ाना उस दिन सफल हो जाएगा। आपको लाइफ भी चेंज करनी है अपनी आज के टाइम में, क्योंकि आज का टाइम बहुत डिस्ट्रैक्टेड माइंड है, नेगेटिव इतने सारे चीजें चल रही हैं, उसको हमें पॉजिटिव में भी कन्वर्ट करना है। बात समझ में आ रही है जी? चलो अब एक बार मेरे को फटाफट से लास्ट वालों, लास्ट का बस आंसर बता दो। इनकम टैक्स एक बार लास्ट टाइम बोल दो। पहले बात तो मेरे को बताओ सिलेबस का नाम हमारा क्या था, क्या था? टैक्स लॉज एंड, सारे बच्चे टैक्स लॉज एंड, कितने टैक्स हैं टोटल? दो, डायरेक्ट और डायरेक्ट में कौन कौन सा है जी? इनकम टैक्स। कितने नंबर का आएगा? साठ नंबर का। आईटीटी में कौन सा है, कौन कौन सा है? जीएसटी और कस्टम। जीएसटी कितना नंबर का आएगा? थर्टी फाइव टू थर्टी सिक्स, और कस्टम फोर टू। अच्छा, इनकम टैक्स किस पे लगेगा? इनकम पे। इनकम टैक्स किस पे लगेगा? बट एक वर्ड तो मैं दे रहा हूं, आगे से इनकम मत बोलना, आप ये बोलना इनकम टैक्स लगेगा टोटल इनकम पे। टोटल इनकम का मतलब क्या होता है मैं आपको नेक्स्ट क्लास में डिफाइन करूंगा। अभी सिर्फ इतना बोल दो किस पे लगेगा। आज के बाद आप इनकम नहीं बोलोगे। कोई तुमसे पूछे इनकम टैक्स किस पे लगेगा, तुम क्या बोलोगे? टोटल इनकम पे। इसका मतलब क्या है, बहुत बढ़िया से एक्सप्लेन कर दूंगा अगली क्लास के अंदर। उसके बाद जीएसटी किस पे लगेगा? गुड्स और सर्विसेज और बोथ। दोबारा बोलो गुड्स, एक बार फिर बोलो गुड्स और कस्टम किस पे लगेगा? कस्टम लगेगा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट। अच्छा अब बस लास्ट पॉइंट है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे कस्टम लगेगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट किसका? गुड्स का, सर्विस का या दोनों का? बताओ जी। गुड्स, सर्विस और बोथ। जो ये कह रहे हैं सर कस्टम सिर्फ गुड्स पे लगेगा, सिर्फ गुड्स के इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे, अच्छे से एड्रेस करो। चलो, और जो ये कह रहे हैं सर दोनों पे लगेगा, बाकी जी आशीर्वाद है, मतलब कुछ भी तुक्का ही मारना, इन्होंने भी तुक्का ही मारा है, इनकी भी पहली क्लास ही है। ओ हो हो हो, कह रहा है मेजोरिटी गुड्स पे तो, तो मेरा तो अपना जो उन्होंने बोला है वही है। इधर सुनो ध्यान से, एक्चुअल में जो सबने बोला बिल्कुल सही है, बट लाइफ में कुछ बच्चों ने गलत आंसर दिया, वो कह रहे हैं दोनों दोनों पे नहीं है। अब मैं एक लाइन बोलने जा रहा हूं आपको, इधर सुनो ध्यान से। इनकम टैक्स, सारे बच्चे मेरे साथ बोल के जाएंगे जी। इनकम टैक्स जो लगेगा वो लगेगा, बोलो किस पे लगेगा? टोटल इनकम। सारे बच्चे बोलो किस पे लगेगा? क्लियर है?
जीएसटी किस पे लगेगा? गुड्स और सर्विस और बोथ। क्या होने पर? एक वर्ड दे रहा हूं, सप्लाई। क्या होने पर? रट लो आज, समझे, समझा दूंगा आराम से, बट अभी इतना समझ लो क्या होने पर लगेगा, सप्लाई, क्योंकि टाइम कम है, टाइम होता तो मैं और समझा देता आपको। उसके बाद कस्टम की बात करते हैं। कस्टम किस पे लगेगा? इनकम पर नहीं लगेगा, इनकम पर तो नहीं लगेगा। नहीं, पहले बात करो, इनकम पर तो नहीं लगेगा। सर्विस पर, सर्विस पर लगेगा नहीं, सिर्फ किस पर लगेगा? और गुड्स के क्या होने पर? इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, ये बस ध्यान रखना। तो अब एक बार मेरे को लास्ट टाइम बोल दो सारे बच्चे, इनकम टैक्स किस पे लगेगा? टोटल इनकम। क्या होने पर? इनकम कमाने पर, इनकम कमाने पर। जीएसटी किस पे लगेगा? गुड्स और सर्विस और बोथ। क्या होने पर? सप्लाई। बस सप्लाई अभी सुन के खत्म कर दो। उसके बाद कस्टम किस पे लगेगा? गुड्स पे, सिर्फ गुड्स पे लगेगा। और क्या होने पर? इंपोर्ट और, बस जाते जाते मुझे एक आंसर दे दो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मतलब क्या है? बस खत्म क्लास, ये आंसर दो और छुट्टी। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मतलब क्या है? जी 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 जी, आ, पहली बार बच्चे ने हाथ खड़ा किया जी, बताओ। एक बार दोबारा से क्या बोला आपने? बहुत बढ़िया, चलो और, और कोई डेफिनेशन नहीं। अच्छा मैं दो लाइनें बोलूंगा, आप मुझे बताओगे क्या सही लाइन है। इंपोर्ट का मतलब क्या है? पहले सुनो सुनो, इंपोर्ट का मतलब क्या है? बाहर से सामान इंडिया में आना, ये इंपोर्ट है, या बाहर का सामान इंडिया में आना, ये इंपोर्ट है। <laughs> एक बार दोबारा से, कुछ तो अच्छा बोला है। मैं नहीं, मैं, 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 मैं बोलूंगा पहले दोनों लाइनें, मेरे को बहुत अच्छी लगी हैं दोनों लाइनें। कितना बड़ा फर्क बोल दिया मैंने, ओ my God विवेक शाबाश यार। एक बार दोबारा से, इंपोर्ट क्या है? बाहर से सामान इंडिया में आना, ये इंपोर्ट है, या बाहर का सामान इंडिया में आना, ये इंपोर्ट है? जो ये कह रहे हैं सर बाहर का सामान इंडिया में आना, ये इंपोर्ट है, बाहर का, बाहर का। और जो कह रहे हैं बाहर से, अरे जो ये का कह रहे हैं, क्या आपको दोनों में फर्क भी समझ में आ रहा है? क्या फर्क है, क्या फर्क है बताना। जब मैं कहता हूं बाहर से, तो मे बी वो सामान बाहर का हो या ना हो। एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लो, मान लो इंडिया में एक मशीनरी है, सुनते जाना बस, मशीन है इंडिया में, खराब हो गई, खराब हो गई, सही होने के लिए बाहर भेजा, मशीन बाहर से सही होकर इंडिया में आ रही है, मशीन बाहर से सही होकर इंडिया में आ रही है, ये मशीन कहां की है? इंडिया की। आ कहां से रही है? अब सुनना, अगर आप कह रहे हो बाहर का सामान इंडिया में आना इंपोर्ट है, तो ये इंपोर्ट नहीं है, क्योंकि बाहर की मशीन नहीं है ये। अगर आप बोलोगे बाहर से इंडिया में आना इंपोर्ट है, तो ये इंपोर्ट है क्योंकि बाहर से आ रही है। ओ my God, एक बार सर के लिए और जीडी सर के लिए तालियां बजती हैं पहले तो। क्या बात है सर जी, आज तो छा रहे हो सर जी, बहुत बढ़िया सर जी, बहुत बढ़िया। तो शादी हो रही है, बैठे हैं यार, आ जाओ आ जाओ, आप भी आ जाओ। तो ये अरुण सर को वैसे आपको सब जानते ही होंगे, ठीक है। ये हमारे यहाँ पे भी हैं सर, ये बैठे हैं, देखो हाई कर दो एक बार। एक बार ये अरुण सर को आप जानते हो, सब सब जानते हैं अच्छे से। वैसे तो मेरे को बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, पूरा इंडिया जानता है। और वो हमारे सरदार जी हैं, सरदार जी मुच्छों पे बट they रहे हैं, इधर सुन लो सर। मैं ये हमारे जीडी सर हैं और इस मेरे बाद सर की ही क्लास होनी है सिक्योरिटी लॉ की, ठीक है। उनके बाद फिर आपकी बीएसएल की क्लास होनी है, ठीक है। और अब टैक्स के बाद ध्यान सुनना, टैक्स के बाद जो क्लासेस होंगी सर और वो अब मैं सर को हैंड ओवर करूंगा, सर हैंड ओवर करेंगे जीडी सर को, और बहुत मजा आने वाला है आपको। मतलब ये लगा लो कि ग्रुप टू में ना, मैं इतना कह रहा हूं कि अब आपको टेंशन नहीं है। देखो मैं दो तीन लाइनें, मेरे को ज़्यादा बोलना भी नहीं आता, मैं दो तीन लाइनों में काम खत्म करता हूं बस। दो तीन लाइनें ये हैं कि जो भी ग्रुप टू यहाँ पे ले रहे हैं और जो लेने की सोच रहे हैं, मैं एक ही बात बोलूंगा, जिस दिन आपका बैच कंप्लीट होगा उस दिन आपको अंदर से फील होगा कि मेरा एक रुपया भी वेस्ट नहीं हुआ। लास्ट तक हर टीचर साथ रहा है और जो कंटेंट मिला है वो कंटेंट कहीं भी नहीं मिला। बस मैं इतनी सी बात बोलूंगा। मतलब आपको एक अलग पढ़ने का मजा आएगा, आपको फील होगा कि एक्चुअल में चाहे वो सिक्योरिटी लॉ है, चाहे वो ईबीसीएल है, चाहे वो टैक्स है, मतलब अलग लेवल की दुनिया आपको देखने को मिलेगी और वो आपको ऑटोमेटिकली फील होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपको मतलब जैसे अभी सर क्लास लेंगे, उसके बाद जीडी सर क्लास लेंगे, और बाकी सर आप कुछ कहना चाहते हैं, मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ। <laughs> हाँ अभी सर की क्लास ही है, सर तो बोलते रहेंगे। सर बस दो मिनट में क्लास मैं ख़त्म कर रहा हूँ और बाकी फिर आपके हवाले हैं सारे बच्चे, ठीक है जी। बाकी आपने कुछ बोलना है बोल दो। <laughs> अच्छा लाइव वाले बच्चों को तो बोल दो, लाइव फिर मिलेंगे। चलो हाँ, लाइव वाले बच्चे भी यहीं बैठे रहेंगे जी, अभी ध्यान रखना। चलो अब हम कहाँ थे, कहाँ कहाँ थे? इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की डेफिनेशन। अच्छा बच्चे ने स्पेशल मास्क उतार के बोला इंपोर्ट एक्सपोर्ट की डेफिनेशन। ओ my God, बहुत बढ़िया। अब सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, तो मैं कह रहा था कि इंपोर्ट का मतलब क्या है, कि बाहर से सामान इंडिया में आना या बाहर का सामान इंडिया में आना।
अब सुनो ध्यान से, आप सारे बच्चे गलत कह रहे हैं। इंपोर्ट का मतलब यह है सर, क्यों, ऐसे मैं क्यों कह रहा हूं, मैंने कहा ना कस्टम खत्म हो गया, बच्चों को यही नहीं पता इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मतलब क्या है। उनको बस ये पता है कस्टम किस पे लगेगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे। उनसे पूछ लो इंपोर्ट का मतलब क्या है, इंपोर्ट का मतलब, इंपोर्ट, इंपोर्ट, इंपोर्ट का मतलब क्या है, ये क्वेश्चन क्या हुआ, लगेगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे। तो सुनो ध्यान से, इंपोर्ट का मतलब क्या है, ब्रिंगिंग इनटू इंडिया, मेरे पीछे बोलो, फ्रॉम आउटसाइड इंडिया, मतलब बाहर से कोई भी सामान इंडिया में आएगा ना, वो इंपोर्ट है। अब बच्चा ये बात कह रहा है सर ये तो फिर मशीन अगर बाहर से आ रही है तो इस पे क्या इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी? मैंने बिल्कुल भी नहीं कहा इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी, मैंने कहा ये इंपोर्ट की डेफिनेशन में कवर होता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि कस्टम जो है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे है। पहले हमें यह समझ में आए कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मतलब क्या है। तो सारे बच्चे बोलो जी, इंपोर्ट का मतलब क्या है, बाहर का सामान इंडिया में आना या बाहर से इंडिया में आना? बाहर से इंडिया में आना। अब सारे बच्चे अपने बोल दो एक्सपोर्ट का मतलब क्या होगा, इंडिया का सामान बाहर जाना या इंडिया से बाहर जाना? इंडिया से बाहर जाना, बस ये बात ध्यान दीजिए, ठीक है जी। तो आपको ये डेफिनेशन दिमाग में सेट करनी है। अब जो बातें आज हमने पढ़ी हैं इसको मैं नेक्स्ट क्लास में नोट डाउन भी कराऊंगा। मेरा पढ़ाने का एक तरीका है, आपको बुक तो मिलेगी मिलेगी, जितने भी आपके नोट्स होंगे वो नोट्स भी मैं आपको यहाँ पे बनवा के चलूंगा, क्योंकि मुझे पता है मैं सर दस साल से पढ़ा रहा हूँ, आप अभी पहली पहली बार आए हो। आपका ना एक्चुअल में क्या पहली क्लास होती है, जैसे पहली क्लास में ये बच्चा आशीर्वाद अकेला बैठा है, उसके वजह उमा भी अकेली बैठी है, उमा नाम था ना आपका अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, उमा भी अकेली बैठी है, हर्ष भी अकेला बैठा है। ये अभी कुछ दिनों के बाद इनके दोस्त बन जाएंगे कई सारे, आपके भी दोस्त बन जाएंगे। अभी आप बैठे अलग इकट्ठे हो, बट आपको कोई मैं भी जानता नहीं होगा साथ। जब बच्चों के दोस्त बनते हैं, फोन नंबर एक्सचेंज होते हैं, फिर ग्रुप में ऐड होते हैं, फिर मैंने कहा ना कंफ्यूजन तब क्रिएट होती है। कंफ्यूजन अभी आप बिल्कुल शुद्ध माइंड के हो, प्योर माइंड आपका भी प्योर, क्योंकि आप अभी किससे अटैच नहीं हुए। जहां अटैचमेंट हुई वहां बस कंफ्यूजन क्रिएट हो गई। तो इसलिए आपको मैं इसलिए कहना चाह रहा हूं कि जो पहली क्लास में हो वही लास्ट तक बन के चलना बस। यहां पे दिल्ली में आए हो, कौन कौन बाहर से दिल्ली आया है? बाहर से दिल्ली कौन कौन आया? बाहर से जो दिल्ली का नहीं है, काफी बच्चे हैं। और कौन कौन दिल्ली का है यहाँ पे? तो दोनों से मैं कहना चाह रहा हूं, जो बाहर से दिल्ली आए हैं उनको दिल्ली की रंगीन हवा नहीं लगनी चाहिए। मैंने एक हवा बोली है, कौन सी हवा? नहीं बोला कि हवा नहीं लगनी, हवा लगनी चाहिए। कौन सी हवा? हाय मैं पूजा बोल रही हूं, वो हवा। समझ गए ना मेरी बात? आपने कई बार मेट्रो पे लोग खड़े हुए देखे होंगे, मेट्रो, अच्छा मेट्रो स्टेशन कौन कौन होके आ गया वैसे एक बार? मेट्रो सारे हुए हैं, मेट्रो हो गए ना। मेट्रो स्टेशन का भी देखना, मेट्रो में ना पिलर होते हैं बड़े बड़े गोल गोल, कई लोग उन वहीं पे खड़े हैं, पिलर पे ऐसे खड़े हैं, उधर से कोई निकला।
उनका काम ही लोगों को आंखों से घर छोड़ के आना है, उनकी दुनिया उसमें चल रही है। सही बता रहा हूं सर। तो ऐसे मत बन जाना, बस ये मत बन जाना कि कहीं खड़े हो, ये नहीं पता वहां क्यों खड़े हो। खड़े हो तो कोई रीजन से खड़े हो ना। मैं चौक पे खड़ा हूं, क्यों खड़ा हूं? इसलिए खड़ा हूं, घर छोड़ के आना उसको मेरे को। अरे ये हरकतें करने के लिए आप दिल्ली में नहीं आए, आपके पेरेंट्स ने इसलिए आपको दिल्ली में नहीं भेजा, उन्होंने एक उम्मीद के साथ भेजा और दिल्ली में रहने वाले हैं, आपके पेरेंट्स की भी आपसे उम्मीद है। आप जिस कोर्स के अंदर आए हो वो बहुत बढ़िया कोर्स है, बहुत जबरदस्त इसका फ्यूचर है। बस ये आज जो क्लास के अंदर आप आए हो इसी सोच के साथ आपने आगे बढ़ना है। जो बच्चे लाइव के अंदर भी हैं बस ये बात ध्यान दो जी, ठीक है जी। और बाकी सारे बच्चे ग्रुप में ऐड हो जाएंगे, आप अभिषेक जी को बोल सकते हो। और लाइव वाले बच्चे एक बार कोई अगर डाउट वाउट है तो मेरे को बता दो, फिर हम क्लास को ओके करते हैं। आपने बोला था लक्ष्मी नगर में क्लास जीएसटी स्टार्ट करवाएंगे, नहीं लक्ष्मी नगर में पहले मैं इनकम टैक्स स्टार्ट कराऊंगा, जीएसटी भी होगा अंजलि। और बाकी जीएसटी अगर आपको करना है पहले तो आप पटेल नगर के अंदर फेस टू फेस आ सकते हो, नहीं तो लाइव क्लास जीएसटी की आएगी आएगी तो वहां से भी देख सकते हो जी। और कोई डाउट किसी को? जी बिल्कुल, जैसे चंडीगढ़ यूटी है, लद्दाख भी एक यूटी है, चंडीगढ़ से लद्दाख में सामान जा रहा है तो आईजीएसटी लगेगा, चंडीगढ़ से चंडीगढ़ में सामान जा रहा है तो सीजीएसटी प्लस में यूटीजीएसटी लगेगा जी। और कोई किसी को डाउट, अपना पर्सनल वर्सनल कुछ पूछना हो आपको जी? डन। बुक्स आपको कोचिंग से मिल जाएंगी, सब कुछ आपको बीच में मिलेगा। चलो डन करें फिर आज की क्लास, ठीक है जी। फिर अब हम कब मिलेंगे यहाँ पे? ट्यूसडे को मिलेंगे लक्ष्मी नगर में, और बाकी जो बच्चे लाइव भी देखेंगे तो फिर हम कल मिलेंगे ही मिलेंगे जी उनसे सुबह साढ़े आठ बजे कल हम मिलेंगे जीएसटी के साथ। बाकी फेस टू फेस मिलूंगा मैं लक्ष्मी नगर में परसों सुबह साढ़े आठ बजे, ठीक है जी। ऑफिस, हाँ नंबर एक बार ले लो जी ऑफिस का, जिन बच्चों के पास नंबर वंबर नहीं है एक बार नंबर ले लो। ऑफिस का नंबर मैं आपको दे रहा हूँ जी, नाइन सिक्स, ओ ये तो मेरा नंबर है, चलो मेरा भी लिख लो, nine six four three zero three triple six three, ये मेरा नंबर है। अगर कोई भी आपको बात करनी हो मेरे से, कोई स्टाफ फोन नहीं उठा रहा हो, कोई मिसबिहेव कर रहा हो आपसे, मेरे से बात करनी हो पर्सनल, ये मेरा नंबर है, ठीक है ना। इस पर आप व्हाट्सएप कॉल कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट शाम को सात बजे के बाद, क्योंकि सारा दिन क्लास होती है। अब मैं अभिषेक जी का नंबर दे रहा हूँ, nine three one eight four nine two seven one eight, ये अभिषेक जी का नंबर है। इनको आप दिन में कभी भी कॉल कर सकते हो, रात को छोड़कर इनकी शादी हो चुकी है। इसके बाद ये नंबर है seven seven zero three double eight zero two three two, ये भी हमारे स्टाफ का ही नंबर है। और एक नंबर और है triple eight two zero nine zero one four eight, ये हमारे स्टाफ के नंबर है जी। आप इनको नोट कर लेना, कभी भी कोई इशू हो इन पे कॉल करो, नहीं रिजोल्व होता आप मुझे कॉल करो, ठीक है जी। आपकी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिलेगा, बस इतनी बात ध्यान दो जी।
ठीक है। और हमें टैक्स में और हर पेपर के अंदर बहुत अच्छा टारगेट लेके चलना है और बहुत जबरदस्त नंबर से हम क्लियर करेंगे, इतना मैं आपसे वादा कर रहा हूं। बहुत नई चीजें इस बार, टेस्ट सीरीज भी, मतलब बहुत कुछ हमने सोचा है यार इस बार, क्योंकि जून में टाइम बहुत कम है और जून में हमने फोड़ना है, बस ये बात ध्यान दो, ठीक है जी। चलो तो फिर बाकी मुलाकात करेंगे जी परसों वाली क्लास में। एक बार सारे बच्चे फटाफट से खड़े हो जाओ, जय हिंद बोलेंगे हम। मैं जय हिंद बोलता हूं लास्ट में, आप सबने जय हिंद बोलना है, लाइव वाले बच्चे भी जय हिंद बोलेंगे जी। बाकी मुलाकात करेंगे हम ट्यूसडे को सेम टाइम साढ़े आठ बजे सेम जगह पर। ओके जी, bye bye, tata, thank you so much, जय हिंद, thank you so much ji, bye bye, take care ji, bye bye, जय हिंद।